द बायोडाइवर्सिटी एंड सिस्टमैटिक्स, और उन्हें हम लोगों ने किस तरीके से क्लासिफाई किया है। हम कभी भी अपने घरों से बाहर निकलते हैं तो हम देखते हैं कि अलग-अलग किस्म के जीव जंतु हमें दिखाई पड़ रहे हैं। गधे, घोड़े, खच्चर, गाय, भैंस, बैल, बकरी, प्लस कुछ ऐसी चीजें हैं जिनको हम नेकेड आई से देख भी नहीं सकते। एंड ये जो कमरा है इसके अंदर भी फंगस मौजूद है। सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? I hope each and every one of you is doing absolutely good. My name is doctor Vipin Kumar Sharma और मैं आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं हमारे इस प्यारे से चैनल Olympiad Wallah के ऊपर। आज हम लोग एक नई यूनिट का आगाज करने वाले हैं और उस नई यूनिट का नाम है द बायोडाइवर्सिटी एंड सिस्टमैटिक्स। यहां पर हम हमारे आसपास पाए जाने वाले जीव जंतुओं के बारे में डिस्कशन करेंगे और उन्हें हम लोगों ने किस तरीके से क्लासिफाई किया है उसके बारे में भी हम चर्चा करेंगे। आपको पता है कि ये जो लिविंग वर्ल्ड है ये बहुत ज्यादा डाइवर्स है। हम कभी भी अपने घरों से बाहर निकलते हैं तो हम देखते हैं कि अलग-अलग किस्म के जीव जंतु हमें दिखाई पड़ रहे हैं। अगर आप अपने घर से स्टेप आउट करेंगे आपको इंसेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे, आपको बर्ड्स देखने को मिल जाएंगी, आपको पेड़ देखने को मिल जाएंगे, आपको घासें देखने को मिल जाएंगी, आपको गधे, घोड़े, खच्चर, गाय, भैंस, बैल, बकरी, सब अलग-अलग प्रकार के एनिमल्स एंड प्लांट्स देखने को मिल जाएंगे। प्लस कुछ ऐसी चीजें हैं जिनको हम नेकेड आई से देख भी नहीं सकते, जैसे कि आपके बैक्टीरिया। एंड ये जो कमरा है इसके अंदर भी फंगस मौजूद है because they are cosmopolitan. Bacteria और फंगस होते हर जगह हैं पर हमें दिखाई नहीं देते। अगर ये जो कमरा है इसी में मैं ब्रेड का एक टुकड़ा ला करके रख दूं मेरी टेबल के ऊपर और उसे दो तीन दिन तक वहीं पर पड़ा रहने दूं तो मुझे फंगस बहुत ही एविडेंटली दिखने लग जाएंगे, क्योंकि फंगस को खाने के लिए मटेरियल मिल जाएगा और वो उस मटेरियल को खा खा के डिवाइड करना स्टार्ट करेगा और मेरे ब्रेड के टुकड़े के ऊपर वो कॉलोनीज बनाना स्टार्ट करेगा जिनको हम फंगल कॉलोनीज बोलते हैं। यानी कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमें आसपास दिखाई देती हैं बाकायदा और कुछ ऐसी चीजें हैं जो हमें दिखाई नहीं देती हैं, but they all constitute our living world. वो सारी की सारी चीजें हमारे लिविंग वर्ल्ड को तैयार कर रही हैं, बना रही हैं। तो अगर हम बात करें about the total number of species that we have identified till date, that is around 17 to 18 lakh species. यानी लगभग आपकी 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीसीज तो हम लोग आइडेंटिफाई कर चुके हैं, डॉक्यूमेंट कर चुके हैं, हमें उनका नाम पता सब कुछ मालूम है। और जाहिर सी बात है हम 100% एफिकेट तो है नहीं, यानी कि कुछ ऐसी स्पीसीज होंगी जो हमने अभी तक नहीं खोजी हैं या हम उनको खोजने की जर्नी में थोड़ा सा ही आगे बढ़ पाए हैं। यानी कि 1.7 टू 1.8 मिलियन स्पीसीज तो वो हैं जो हमने खोज ली, जिनके बारे में हमें पूरा आइडिया है, जिनकी डिस्क्रिप्शन हमें पता है, लेकिन कुछ तो ऐसी स्पीसीज हैं जिन तक हम आज तक पहुंच ही नहीं पाए हैं। तो ओवरऑल अगर आप देखें तो एक बहुत ज्यादा बड़ा नंबर जो है स्पीसीज का वो इस अर्थ पे देखने को मिलता है।
तो इतने सारे ऑर्गेनिजम्स को आप एक बार में तो स्टडी नहीं कर सकते, एक साथ तो स्टडी नहीं कर सकते। So what becomes important is the classification. Classification का मतलब ही होता है आप चीजों को कन्वीनियंट कैटेगरीज के अंदर ब्रेक डाउन कर रहे हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर मैं आपकी यू नो कक्षा में जाता हूं तो मुझे सारे के सारे बच्चे आपकी क्लास के ही मिलेंगे। Let's say you are in tenth class, तो अगर मैं आपकी क्लास में जाता हूं मैं बेझिझक बोल सकता हूं कि इस क्लास में बैठे हुए सारे बच्चे टेंथ क्लास के ही होंगे। क्यों? क्योंकि आपका classification ऑलरेडी हो रखा है, उस क्लास में सिर्फ टेंथ क्लास के बच्चों को ही बिठाया गया है। अगर मैं फिफ्थ क्लास में जाऊं तो मुझे सिर्फ फिफ्थ क्लास के ही बच्चे मिलेंगे। अगर मैं ट्वेल्थ क्लास में जाऊं तो मुझे सिर्फ ट्वेल्थ क्लास के ही बच्चे मिलेंगे। लेकिन अगर समझ लीजिए आपके स्कूल के सारे के सारे बच्चों को एक साथ ग्राउंड में खड़ा कर दिया जाए और रैंडमली आपको मिक्स कर दिया जाए, तो मैं किसी भी बच्चे को पिक करके ये नहीं कह पाऊंगा कॉन्फिडेंस के साथ कि ये फोर्थ क्लास का है या फिफ्थ क्लास का है या सिक्स्थ क्लास का है या सेवेंथ क्लास का है, मैं बिल्कुल आइडिया नहीं लगा पाऊंगा। इसीलिए इंपॉर्टेंट है चीजों को क्लासिफाई करना। ये जो सत्रह से अठारह लाख स्पीसीज है ना, ये बिखरी हुई हैं, इनको हमें कन्वीनियंट ग्रुप्स के अंदर, कन्वीनियंट कैटेगरीज के अंदर बाइफर्केट करना होगा, जिससे हम इनकी यू नो स्टडी जो है बहुत आसानी से कर पाए। क्योंकि जब ये कुछ कैरेक्टर्स के बेसिस पे इजीली क्लासिफाइड होंगे तो हम इनको बेहतर तरीके से समझ भी पाएंगे। इनके कुछ बेसिक कैरेक्टर्स हमें पहले से पता होंगे। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप मुझे बोलो कि एनिमल्स के पांच कैरेक्टर्स बताओ, तो मैं अपने ही कैरेक्टर्स देख लूंगा। क्या हम खाना बना सकते हैं खुद का? नहीं बना सकते, क्योंकि हम फोटोसिंथेसाइज नहीं करते हैं। तो क्या हम हेटेरोट्रॉफिक होंगे? बिल्कुल होंगे। क्या मेरे अंदर एक से ज्यादा सेल है? बिल्कुल है। तो क्या एनिमल्स मल्टी सेल्यूलर होते हैं? बिल्कुल होते हैं। इसके अलावा अगर आप और भी कैरेक्टर नोट करना चाहो तो कर सकते हो। क्या हमारा सेल प्रोकैरियोटिक है? नहीं, हमारा सेल यूकैरियोटिक है, तो हम यूकैरियोट होंगे, है ना। हमारा मोड ऑफ रिप्रोडक्शन कैसा है? सेक्सुअल है, तो हम सेक्सुअली भी रिप्रोड्यूस कर सकते हैं, एंड सो ऑन। आप खुद को ही देख करके बहुत सारे कैरेक्टर्स जो है तैयार कर सकते हो। सिमिलरली कोई मुझसे प्लांट के बारे में कुछ बातें पूछना चाहे तो प्लांट के बारे में भी मैं उसको इतने ही कैरेक्टर्स बता सकता हूं। भाई प्लांट अपना खाना खुद बना सकता है तो वो फोटोसिंथेटिक है यानी ऑटोट्रॉफिक है। प्लांट जो है वो भी यूकैरियोटिक सेल कंटेन करता है तो वो भी यूकैरियोट है। ज्यादातर प्लांट्स आपके एक से ज्यादा सेल कंटेन करते हैं तो वो भी मल्टी सेल्यूलर है, राइट। एंड प्लांट जो है उस पर सेल वॉल देखने को मिलती है, सेल्यूलोज की बनी हुई, तो सेल्यूलोजिक सेल वॉल कंटेन करने वाला वो एक ऑर्गेनिज्म है। प्लांट जो है सिंस फोटोसिंथेसाइज कर सकता है तो उसके सेल के अंदर क्लोरोप्लास्ट भी देखने को मिलेगा। ये सारी बातें हमने अभी फ्रेम तो नहीं कर रखी थी, लेकिन फिर भी हम इन सारी बातों को बता पाए क्योंकि उन क्राइटेरिया के बेसिस पे ही हमने किसी ऑर्गेनिज्म को प्लांट बोला है कि भाई उसके अंदर क्लोरोप्लास्ट हो, वो फोटोसिंथेटिक हो, वो मल्टीसेल्यूलर हो, वो आपका बढ़िया तरीके से यूकैरियोटिक ऑर्गेनाइजेशन शो कर रहा हो। यही तो सारी चीजें हैं।
सो दैट्स वाई हम उनके कुछ बेसिक कैरेक्टर्स हमेशा बता सकते हैं। तो दुनिया में बहुत सारे ऑर्गेनिज्म हैं, इनको हम लोगों ने पांच किंगडम्स में तोड़ा, लेकिन स्टार्टिंग से हम इन्हें पांच किंगडम्स में तोड़ के नहीं बैठ गए थे। कुछ सिस्टम्स आए जो धीरे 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 आपके मॉडिफाई होते हुए चले गए। तो पांच किंगडम सिस्टम ऑफ classification जो है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट होती है, सबसे मेन होती है। और इसी में आपकी सबसे पहली किंगडम आती है किंगडम Monera, देन आती है आपकी किंगडम Protista, देन आती है आपकी किंगडम Fungi, एंड देन आपकी आती है किंगडम प्लांट और किंगडम एनिमल, जिसके बारे में हम अगले चैप्टर्स में पढ़ेंगे। आज तो हमारा इंट्रोडक्टरी लेक्चर है, तो इसमें हम ये तीन किंगडम खत्म कर लेंगे। देन प्लांट किंगडम का एक अलग से लेक्चर होगा और एनिमल किंगडम का एक अलग से लेक्चर होगा। तो हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये जो classification है ये आखिर हुई कैसे and how does it started. तो सबसे पहला जो classification था ना, आप समझ लीजिए आप एक बहुत पुराने दौर में खड़े हो, आपको कोई साइंटिफिक नॉलेज नहीं है, आप you know उस दौर में जा चुके हो जब आप जानवरों का शिकार करते थे पत्थर के औजारों से, ठीक है। तो अब it becomes really important for those human beings also to classify the organisms. वो भी अपने आसपास की चीजों को देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे, क्योंकि सेल्फ कॉन्शियस हैं, भगवान ने इतना प्यारा मस्तिष्क उनको दिया है, दिमाग उनको दिया है, तो जाहिर सी बात है वो दिमाग चलेगा तो जरूर, और वो भी अपने आसपास प्रेजेंट चीजों को क्लासिफाई करने की कोशिश तो जरूर करेंगे। तो जो सबसे अर्लीस्ट classification आया था ना, ये आपका नॉन साइंटिफिक था, यानी इसमें कोई साइंटिफिक आपका टेम्परामेंट इस्तेमाल नहीं हुआ था। तो हम ये लिख सकते हैं the earliest classification, the earliest classification was based on uses, was based on uses of different organisms, कि उनको हम इस्तेमाल किस चीज के लिए कर रहे हैं। और ये जो आपका क्राइटेरिया ऑफ classification था ये नॉन साइंटिफिक था। जाहिर सी बात है आप इसमें किसी साइंस को इस्तेमाल नहीं कर रहे हो, तो ये आपका नॉन साइंटिफिक लेकिन अर्लीस्ट टाइप ऑफ classification हमें देखने को मिला। इसमें आप क्या कर सकते हो भाई, अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स किस काम आ रहे हैं उस बेसिस पे चीजों को अलग-अलग कैटेगरीज में रख सकते हो। मतलब कोई ऐसा ऑर्गेनिज्म होगा जो कि आपको खाना प्रदान कर रहा है तो वो फूड वाली कैटेगरी में चला जाएगा। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होंगे जो आपको कपड़े प्रदान कर रहे होंगे तो वो क्लोथिंग वाली कैटेगरी में चले जाएंगे। कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होंगे जो आपका घर बनाने में आपकी हेल्प करते हैं तो वो शेल्टर वाली कैटेगरी में चले जाएंगे। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होंगे जो आपके सिक्योरिटी प्रोवाइड कर रहे होंगे आपको तो वो सिक्योरिटी वाली कैटेगरी में चले जाएंगे। कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होंगे जो आपको ट्रांसपोर्ट प्रदान कर रहे होंगे तो वो ट्रांसपोर्ट वाली कैटेगरी में चले जाएंगे। ये सारी चीजें आपको देखने को मिलती हैं। फॉर एग्जाम्पल यहां पर अगर आप देखोगे तो फूड कौन-कौन प्रदान कर सकता है भाई, आपके वेजिटेबल्स जो हैं ये भी तो प्लांट ही हैं, तो जो आपके वेजिटेबल प्लांट्स हैं ये भी आपको फूड प्रदान कर सकते हैं।
जो आपके फ्रूट्स हैं ये भी आपको फूड प्रदान कर सकते हैं। जो आपकी दालें हैं भाई, पल्सेस हैं, ये भी आपको फूड प्रदान कर सकती हैं। जो आपके क्रॉप्स हैं जैसे कि आपका वीट हो गया, मेज हो गया, राइस हो गया, ये भी आपको फूड प्रदान करते हैं। प्लस आपका मीट है, तो कुछ ऑर्गेनिजम्स जिनका आप मीट कंज्यूम करते हो वो भी आपका फूड प्रदान करते हैं। कई ऑर्गेनिज्म से हमको मिल्क प्राप्त होता है, ये भी आपको फूड प्रदान करते हैं। अगर आप क्लोथिंग की बात करें तो आपके कुछ इंपॉर्टेंट फाइबर्स होते हैं, जैसे आपका सन हेम्प है, है ना, इससे आपको क्या मिलता है, इससे आपको मिलता है फ्लेक्स, है ना। तो फ्लेक्स फाइबर है, आपका जूट फाइबर है, आपका कॉटन फाइबर है, आपका सिल्क फाइबर है, इन सबसे आप क्या कर सकते हो, कपड़े, रस्सी वगैरह बना सकते हो। तो ये आपका क्लोथिंग वाली कैटेगरी में आ जाएगा। शेल्टर की अगर हम बात करें, यानी रहने की अगर हम बात करें, तो काफी सारी टिम्बर वुड्स जो हैं, यानी ऐसे पर्टिकुलर प्लांट जिनसे आपको टिम्बर वुड मिलती है, फर्नीचर बनाने वाली वुड मिलती है, वो जितने भी पेड़ हैं क्या ये शेल्टर में आ जाएंगे? बिल्कुल आ जाएंगे। ऐसे प्लांट जिनके पत्ते बहुत चौड़े होते हैं, ये घरों की छतों को बनाने में इस्तेमाल किए जाते हैं, तो वो भी आपका किसमें आ जाएंगे, शेल्टर वाली कैटेगरी में आ जाएंगे। सिक्योरिटी की अगर आप बात करो तो डॉग्स जो है इनको बहुत लंबे टाइम से इस्तेमाल किया जा रहा है टू प्रोवाइड सिक्योरिटी, ठीक है। एंड ट्रांसपोर्ट में अगर आप बात करो तो आपकी घोड़ा गाड़ी हो सकती है, यानी आपका हॉर्स कार्ट हो सकता है, आपकी बैलगाड़ी हो सकती है, यानी आपका बुल कार्ट हो सकता है। तो यहां पर ये जो एनिमल्स इस्तेमाल किए जा रहे हैं ये आपको ट्रांसपोर्ट प्रदान करते हैं। सो जो सबसे पहला आपका classification था वो किस बेसिस पर दिया गया था, वो दिया गया था on the basis of uses, कि कौन सी चीज हमारी किस तरीके से काम आती है। दूसरा जो आपका classification है, जो अर्लीस्ट साइंटिफिक classification था, वो किन्होंने दिया था, पापा जी ने दिया था। पापा जी किसके? biology के पापा जी, यानी एरिस्टोटल साहब ने। तो फर्स्ट साइंटिफिक classification जो है ये हमारा किन्होंने दिया था, पापा जी ने दिया था, बाय एरिस्टोटल साहब। और एरिस्टोटल साहब ने ये जो classification system है ये किस बेसिस पर दिया था, आपका प्लांट्स के अंदर ये जो classification है ये इन्होंने सिंपल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बेसिस पे किया कि भाई प्लांट आपके दिखते कैसे हैं, सिर्फ इनकी मॉर्फोलॉजी देख लो, है ना। तो based on simple morphological characters, based on simple morphological characters.
ठीक है, ये आपके प्लांट्स हैं और ये जो प्लांट्स है दोस्त, इनको आप अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हो। सबसे पहले आपके हरे भरे प्लांट जो आपको दिखाई देते हैं, इनको आप क्या बोल सकते हो? इनको आप बोल सकते हो हर्ब्स। झाड़ियां जो आपको दिखाई देती हैं, बुशेस जो आपको दिखाई देते हैं, इनको आप क्या बोल सकते हो? श्रब्स। और बड़े-बड़े पेड़, बड़े-बड़े दरख्त जो आपको दिखाई देते हैं, इनको आप क्या बोल सकते हो? ट्रीज। तो सिंपल मॉर्फोलॉजी के बेसिस पे प्लांट्स को हर्ब, श्रब्स और ट्रीज में डिवाइड कर दिया गया। सेकंड इंपॉर्टेंट चीज अगर आप देखो तो एनिमल्स जो है इनको कैसे डिवाइड किया गया? एनिमल्स को डिवाइड किया गया on the basis of presence और एब्सेंस ऑफ रेड ब्लड, कि इनके अंदर लाल खून प्रेजेंट है या नहीं। तो इनको कैसे डिवाइड किया गया? On the basis of presence और absence of red blood, presence और एब्सेंस ऑफ रेड ब्लड। ठीक है, तो ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर रेड ब्लड प्रेजेंट था उन्हें क्या बोला गया? इनाइमा। ठीक है, इनाइमा उनको बोला गया, यानी यहां पर क्या है आपका रेड ब्लड प्रेजेंट है। और दूसरी जो आपकी कैटेगरी बनाई गई वो बनाई गई अनाइमा। ए का मतलब होता है एब्सेंट, तो अनाइमा का मतलब यहां पर क्या हो गया आपका? रेड ब्लड एब्सेंट हो गया, रेड ब्लड एब्सेंट हो गया। मानते हो? क्योंकि ए का मतलब क्या है यहां पर आपका एब्सेंट है, तो यहां पर आपका रेड ब्लड जो है आपको नहीं देखने को मिलेगा, इनाइमा में आपको रेड ब्लड देखने को मिलेगा। तो आपके जो एरिस्टोटल साहब हैं उन्होंने क्या किया, उन्होंने दोस्त आपके सारे प्लांट्स को मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बेसिस पे, यानी वो दिखते कैसे हैं इस बेसिस पे तीन कैटेगरीज में तोड़ दिया। हरे भरे हैं तो हर्ब्स जैसे आपकी घासें, आपकी झाड़ियां जो हैं बुशेस जो हैं वो श्रब्स, और आपके बड़े-बड़े जो पेड़ हैं जिनमें वुडी स्टेम पाई जाती है वो हो गए आपके ट्रीज। सिमिलरली जो एनिमल्स हैं इनको दो कैटेगरीज के अंदर तोड़ दिया। अगर इनमें रेड ब्लड प्रेजेंट है तो इनाइमा, अगर रेड ब्लड एब्सेंट है तो अनाइमा। So these are the two most simplest types of classification. सबसे पहली classification थी on the basis of uses कि आप किस ऑर्गेनिज्म को इस्तेमाल किस जगह कर सकते हो। और दूसरी जो फर्स्ट साइंटिफिक classification थी ये आपके एरिस्टोटल साहब ने दी थी, जो कि किस चीज पर बेस्ड थी? प्लांट्स के केस में मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पे और एनिमल्स के केस में प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ रेड ब्लड के बेसिस पे चीजों को हमने क्लासिफाई किया। अब अगर आप आगे चलें तो आपको और क्लासिफिकेशंस दिखाई देंगी। तो जब आप और क्लासिफिकेशंस देखेंगे तो आपको मल्टीपल स्कीम्स समझ में आएंगी। सबसे पहले जो स्कीम हम लोग पढ़ते हैं किताबों के अंदर, ये है आपकी two kingdom system of classification. भाई दो सबसे सिंपल किंगडम्स जिनमें आप ऑर्गेनिजम्स को डिवाइड कर सकते हो। कौन सी होंगी भाई? प्लांट और एनिमल्स, जाहिर सी बात है। तो two kingdom system of classification आपको यहां पर देखने को मिलता है। तो यहां पर क्या हो गया दोस्त, आपकी दो किंगडम्स के बारे में हम लोग चर्चा कर रहे होंगे, जिनको हम बोलते हैं प्लांटे और एनिमेलिया। लेकिन यहां पर जो कैरेक्टर्स लिए हमारे कैरोलस लीनियस साहब ने, ये जो two kingdom system of classification है, ये किन्होंने दी? बाय कैरोलस लीनियस साहब। और इन्होंने कैरेक्टर्स क्या कंसिडरेशन में लिए, इन्होंने क्या कहा, मेन जो इनके कैरेक्टर्स थे वो आपके मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स थे कि चीजें दिखती कैसी हैं। प्लस जो एक मेन कैरेक्टर इन्होंने लिया था वो इन्होंने लिया था द प्रेजेंस और absence of cell wall. Main character जो इन्होंने लिया था वो था कि भाई किस ऑर्गेनिज्म के अंदर सेल वॉल प्रेजेंट है, किस ऑर्गेनिज्म के अंदर सेल वॉल एब्सेंट है। तो प्रेजेंस और एब्सेंस ऑफ सेल वॉल, है ना। अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको दो किंगडम्स दिखाई दे जाएंगी। सबसे पहली किंगडम जो है वो होगी किंगडम प्लांटे, वो होगी किंगडम प्लांटे। अब प्लांट के अंदर आपको पता है अच्छे तरीके से कि सेल वॉल प्रेजेंट होती है सेल्यूलोज की बनी हुई। तो आपको पता है प्लांटे में कौन से ऑर्गेनिज्म आएंगे जहां पे सेल वॉल आपकी प्रेजेंट रहेगी। ये तो बहुत सिंपल सी बात है, यहां पे आपकी सेल वॉल प्रेजेंट रहेगी, सिंपल सी बात है। तो अगर इनमें सेल वॉल प्रेजेंट है तो कौन कौन से ऑर्गेनिज्म यहां पर आ जाएंगे किंगडम प्लांटे में? क्या सारे बैक्टीरिया के अंदर सेल वॉल होती है? बिल्कुल होती है। आर्की बैक्टीरिया में सूडोम्यूरिन की सेल वॉल होती है और आपकी यू बैक्टीरिया में पेप्टिडोग्लाइकन की सेल वॉल होती है। तो क्या सारे के सारे आपके बैक्टीरिया यहां पर आ जाएंगे? बिल्कुल आ जाएंगे। बैक्टीरिया यानी क्या आपके ब्लू ग्रीन एल्गी यहां पर आ जाएंगे? साइनोबैक्टीरिया, भाई ये भी तो बैक्टीरिया है, बिल्कुल आ जाएंगे। अगर आप बात करोगे Protista की, यानी कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक होते हैं, तो उनमें भी काफी सारे ऑर्गेनिजम्स के अंदर सेल वॉल देखने को मिलती है, जैसे आपके क्राइजोफाइट्स और आपके डाइनोफ्लैजिलेट्स। तो क्या क्राइजोफाइट्स यहां पर आ जाएंगे? बिल्कुल आ जाएंगे। इनमें सिलिका की एम्बेडेड सेल वॉल देखने को मिलती है। क्या डाइनोफ्लैजिलेट यहां पे आ जाएंगे? बिल्कुल आ जाएंगे, क्योंकि इनमें आपका क्या देखने को मिलती है? सेल्यूलोज की ही सेल वॉल देखने को मिलती है। क्या फंगस यहां पे आ जाएंगे? बिल्कुल आ जाएंगे, इनमें काइटिन की सेल वॉल देखने को मिलती है। और क्या आपके सारे के सारे प्लांट्स यहां पर आ जाएंगे? प्लांट में आप क्या क्या पढ़ते हो? एल्गी पढ़ते हो, ब्रायोफाइट पढ़ते हो, टेरिडोफाइट पढ़ते हो, जिम्नोस्पर्म पढ़ते हो, एंजियोस्पर्म पढ़ते हो, क्या ये सारे के सारे यहां पर आ जाएंगे? बिल्कुल आ जाएंगे, जिम्नो एंड एंजियोस्पर्म। तो क्या ये सारी चीजें आपको यहां पर देखने को मिल जाएंगी? बिल्कुल देखने को मिल जाएंगी। और अगर आप बात करते हो एनिमल किंगडम की, तो एनिमल किंगडम में आपको क्या-क्या देखने को मिल रहा होगा? एनिमल किंगडम में आपको देखने को मिल रहा होगा वो हर एक ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर सेल वॉल एब्सेंट है। तो आप यहां पर लिख सकते हो कि सेल वॉल यहां पर क्या होगी? एब्सेंट होगी। सेल वॉल यहां पर एब्सेंट होगी, ठीक है। तो इनके अंदर क्या-क्या आ जाएंगे भाई? बैक्टीरिया के तो सबके अंदर सेल वॉल होती है, है ना। माइकोप्लाज्मा में सेल वॉल नहीं थी, बट था वो प्रोकैरियोटिक, तो उसको ऊपर रख दिया, यानी खुद की ही बनाई हुई classification के ऊपर सवाल खड़ा कर दिया कैरोलस लीनियस साहब ने, which was not a good mark, जिसके बारे में हम बात करेंगे कि वो डिमेरिट में आता है। आपका देखो फंगस के अंदर सेल वॉल था। अगर आप बात करते हो प्रोटिस्टेंट्स की, तो इनमें प्रोटोजोआ के अंदर सेल वॉल नहीं थी, तो प्रोटोजोआ को क्या हमने यहां पर रख दिया? बिल्कुल रख दिया। क्या सारे एनिमल्स को, जैसे कि इंसेक्ट को, एनालिड्स को, ह्यूमन बींग्स को, क्या इन सबको हम लोग रख सकते हैं एनिमल्स में? बिल्कुल रख सकते हैं, हमारे अंदर सेल वॉल नहीं होती। तो ये आपके एनिमल्स हैं। अब ड्रॉबैक कहां आए, प्रॉब्लम कहां पर स्टार्ट हुई, वो समझने की कोशिश करो, बहुत आराम से इस बात को सुनना। देखिए दोस्तों, प्रॉब्लम कहां पे स्टार्ट हुई? क्या बैक्टीरिया और ब्लू ग्रीन एल्गी आपके प्रोकैरियोटिक सेल्स है? क्या इनमें वेल डिफाइंड न्यूक्लियस है? नहीं है, है ना। तो ये प्रोकैरियोटिक सेल्स है। इन प्रोकैरियोटिक सेल्स को रख दिया आपके बड़े-बड़े प्लांट्स जैसे जिम्नोस्पर्म्स, एंजियोस्पर्म्स, फंगस के साथ, इनफैक्ट आपका डायनोफ्लैजेलेट और क्राइसोफाइट के साथ, जो कि आपके यूकैरियोटिक थे। यानी classification में हमें क्या करना होता है, एक जैसे ऑर्गेनिजम्स को साथ प्लेस करना होता है। अब यहां तो प्रोकैरियोट और यूकैरियोट को साथ में रख दिया, यानी ये बहुत बड़ी गड़बड़ इन्होंने कर दी। सेकंड इंपॉर्टेंट गड़बड़ क्या है भाई, ये जो बैक्टीरिया है क्या यूनिसेलुलर होंगे? बिल्कुल होंगे। क्या ये क्राइसोफाइट है यूनिसेलुलर है? बिल्कुल है। क्या डायनोफ्लैजेलेट है यूनिसेलुलर है? बिल्कुल है, है ना। और आप फंगस में भी देखोगे ईस्ट आपका यूनिसेलुलर होता है। अगर आप एल्गी में भी देखोगे तो आपका क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला यूनिसेलुलर होते हैं। क्या इनको इतने बड़े-बड़े प्लांट्स के साथ, मल्टी सेलुलर प्लांट्स के साथ प्लेस कर दिया? यस। तो यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर को अलग रखना चाहिए था, उनको भी साथ रख दिया। प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक को अलग रखना चाहिए था, उनको भी साथ रख दिया। और आपका फंगस जो खाना नहीं बना सकता है उसको दुनिया के सबसे कॉम्प्लेक्स प्लांट के साथ प्लेस कर दिया। यानी खाना ना बनाने वाले ऑर्गेनिजम्स और खाना बनाने वाले ऑर्गेनिजम्स को भी साथ रख दिया। यानी ये तो बहुत गड़बड़ कर दी आपके कैरोलस लीनियस साहब ने। क्या कर दिया? He kept prokaryotes with eukaryotes He kept unicellular with multicellular organisms, है ना, and he kept heterotrophs with autotrophs. Heterotrophs और ऑटोट्रॉफ्स को भी आपका साथ साथ रख दिया। तो ये मेन गड़बड़ियां थी। तो इसके बाद कुछ साइंटिस्ट आए जिन्होंने कहा यार हम इन गड़बड़ियों को सही करेंगे। तो इन्होंने अपने अपने सिस्टम ऑफ क्लासिफिकेशंस देने स्टार्ट कर दिए। जैसे आपका आया three kingdom system. Three kingdom system में आपके हैकल साहब आए और उन्होंने बोला एक नई किंगडम बना दूंगा मैं जिसका नाम होगा किंगडम आपका Protista. तो हैकल गेव किंगडम Protista, लेकिन इससे भी कुछ खासा फर्क पड़ा नहीं, काफी चीजें आपकी वैसी की वैसी ही रही। तो क्राइटेरिया को हमको बहुत अच्छे लेवल पे चेंज करना था, इसीलिए हमें और डिटेल में चीजों को समझना होगा। तो हमारी क्या आई, four kingdom system of classification आई, जिसमें आपके कोपलैंड साहब आए जिन्होंने Monera को इंट्रोड्यूस किया। तो एक बात जो आपको यहां से सीखनी है वो ये है कि Monera को हम पढ़ते पहले हैं पर वो आई बाद में थी। कोपलैंड साहब जो है ही गेव किंगडम Monera, यानी पहले आपकी Protista आ गई थी फिर आपकी Monera आपको देखने को मिली। ठीक है, ही गेव किंगडम Monera. और आगे चल के हम पढ़ेंगे किंगडम Fungi, जो कि आपके आर एच विटेकर साहब ने दी थी, जिन्होंने पांच किंगडम्स हमको समझाई थी। ठीक है, तो these are the demerits of two kingdom system of classification कि इसको क्यों डिस्कार्ड कर देना चाहिए। तो जाहिर सी बात है अब एक नई सिस्टम ऑफ classification का आविष्कार तो होना जरूरी था। दैट्स व्हाई हम लोग five kingdom system of classification को समझते हैं। 1969 में आर एच विटेकर साहब जो है इन्होंने five kingdom system of classification हमको दी। और यहां पर जो पांच किंगडम थी वो क्या थी? Monera सबसे सिंपलेस्ट, देन Protista थोड़ी और complex, Fungi, then Plantae, then Animalia. तो प्लांटे और एनिमेलिया तो हमें two kingdom system of classification में ही मिल गई थी। उसके बाद हमें Protista मिली, हैकल साहब ने दी, फिर हमें Monera मिली, कोपलैंड साहब ने दी, फिर हमें एंड में फंगस मिली जो कि आपके किन्होंने दी, आपके आर एच विटेकर साहब ने दी। इन्होंने क्या क्या क्राइटेरिया लिए, this is very important, try to understand this very carefully. इन्होंने कहा कि मैं सारे ऑर्गेनिज्म को सेल स्ट्रक्चर के बेसिस पे क्लासिफाई करूंगा। सेल स्ट्रक्चर यानी सेल आपका प्रोकैरियोटिक है या यूकैरियोटिक। तो क्या ये प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक वाली प्रॉब्लम हमेशा के लिए सॉल्व हो गई? बिल्कुल। सारे के सारे जो प्रोकैरियोट्स थे इनको आपके एक ही किंगडम में प्लेस कर दिया, यानी जितने भी प्रोकैरियोटिक organisms होते हैं इनको एक ही किंगडम में प्लेस कर दिया, किंगडम Monera के अंदर। यानी किंगडम Monera इन्होंने ऐसी बना दी जिसमें सिर्फ और सिर्फ क्या मिलेंगे आपके प्रोकैरियोटिक organisms मिलेंगे, बाकी चारों की चारों आपके किंगडम्स के अंदर सिर्फ यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म मिलेंगे, प्रोकैरियोटिक को सिर्फ Monera के अंदर डाल दिया। बॉडी ऑर्गेनाइजेशन, यानी अब आपको क्या करना है, आपको यह देखना है कि कोई ऑर्गेनिज्म यूनिसेलुलर है, कोई ऑर्गेनिज्म मल्टीसेल्युलर है, कोई organism organ level system of organisation show कर रहा है, या कैसे क्या सिस्टम चल रहे हैं, ये सारी बातें आपको समझ में आ जाएंगी। तो इन्होंने क्या किया, दो ऐसे किंगडम्स बनाई जिसमें यूनिसेलुलर organisms हैं। भाई प्रोकैरियोटिक है तो यूनिसेलुलर तो होंगे ही, ये बहुत सिंपल organisms होते हैं, एक ही सेल होता है इनमें, बैक्टीरिया वगैरह में खुद की बॉडी इतनी छोटी होती है। और जो आपके Protista है इनमें भी आपका क्या था, एक ही सेल पाया जा रहा था, तो ये भी आपका यूनिसेलुलर थे, ये भी आपका यूनिसेलुलर थे लेकिन यूकैरियोटिक, क्योंकि सारे प्रोकैरियोटिक को तो हमने प्लेस कर दिया Monera में, तो ये यूनिसेलुलर है बेशक लेकिन यूकैरियोटिक है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन के बेसिस पे अगर आप देखोगे तो कोई ऑर्गेनिज्म खाना बना सकता है या नहीं बना सकता, ये भी हम लोगों ने अलग-अलग कर दिया, यानी हेटेरोट्रॉफिक और ऑटोट्रॉफिक वाली जो प्रॉब्लम थी ये भी हम लोगों ने सॉल्व कर दी। भाई बैक्टीरिया में अगर आप देखोगे तो कुछ बैक्टीरिया अपना खाना बना सकते हैं, जैसे कि आपका साइनोबैक्टीरिया है ना, तो ब्लू ग्रीन एल्गी है, ये अपना खाना बना सकते हैं। अगर आप Protista की बात करो जिसमें यूनिसेलुलर यूकैरियोट से, इसमें आपका ये जो क्राइजोफाइट है, डायनोफ्लैजिलेट है ना, ये अपना खाना बना सकते हैं, तो ये आपके यहां पर आ जाएंगे, है ना, क्राइजोफाइट्स अपना खाना बना सकते हैं। फंगस अपना खाना नहीं बना सकते, एनिमल्स अपना खाना नहीं बना सकते, प्लांट आपको पता है फोटोसिंथेटिक होते हैं, अपना खाना बना सकते हैं। तो हेटेरोट्रॉफिक में क्या क्या आ जाएगा दोस्त, हेटेरोट्रॉफिक में आ जाएगा भाई आपका एनिमल्स अपना खाना नहीं बना सकते, आपका फंगस अपना खाना नहीं बना सकते, और ज्यादातर बैक्टीरिया अपना खाना नहीं बना सकते, कुछ एक ही जो है वो अपना खाना तैयार कर सकते हैं। रिप्रोडक्शन यानी कोई ऑर्गेनिज्म कैसे रिप्रोड्यूस करता है, असेक्सुअली या सेक्सुअली, और फाइलोजेनेटिक रिलेशनशिप यानी इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप के बेसिस पे कि कौन ऑर्गेनिज्म किससे कितना कनेक्टेड है, ये भी हम लोग यहां पर देख लेंगे। This is also very very important, very very vital. तो इन पांच कैरेक्टर्स के बेसिस पे आर एच विटेकर साहब ने दुनिया में जितने भी organisms थे इनको पांच कैटेगरीज के अंदर डिवाइड कर दिया। Monera जिसमें सिर्फ यूनिसेलुलर प्रोकैरियोटिक organisms थे, वेल डिफाइंड न्यूक्लियस नहीं था। Protista जिसमें आपके यहां पर आप देखोगे यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक organisms प्रेजेंट है, ठीक है। देन Fungi जहां पर आपका मल्टीसेल्युलर organisms प्रेजेंट है जो खाना नहीं बना सकते, जिनकी सेल वॉल काइटिन की है।
देन आप देखोगे प्लांटे जो खाना खुद का बना सकते हैं, फोटोसिंथेटिक हैं, मल्टीसेल्युलर हैं, ग्रीन हैं, क्लोरोप्लास्ट कंटेन करेंगे, सेल वॉल इनकी सेल्यूलोजिक होगी। देन एनिमल्स जो खुद का खाना नहीं बना सकते, मल्टीसेल्युलर होंगे, यूकैरियोटिक होंगे और आपका ये सेल वॉल कंटेन नहीं करेंगे, सेल वॉल एब्सेंट होगी इनमें। तो इस बेसिस पे आप इनके कैरेक्टर्स को देख सकते हैं। टिम टिम पेन ले लेते हैं and let's try to identify each of the character in detail. समझने की कोशिश करना। ऑर्गेनिजम्स आपके यूनिसेलुलर या मल्टीसेलुलर हो सकते हैं। मैंने आपको बताया यूनिसेलुलर में आपकी दो कैटेगरीज आ जाएंगी, किंगडम Monera और किंगडम Protista. अगर आपका यूनिसेलुलर के साथ प्रोकैरियोटिक भी है ऑर्गेनिज्म तो क्या ये Monera में आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा। और अगर यूनिसेलुलर के साथ यूकैरियोटिक है तो क्या ये Protista में आ जाएगा? बिल्कुल आ जाएगा। तो यानी यूनिसेलुलर organisms कंटेन करने वाली दो हमारे पास कैटेगरीज हो गई, दो किंगडम्स हो गई आपकी, Monera और Protista. अब देखिए सेल वॉल जो है आपकी कैसी मिलती है Monera के अंदर, नॉन सेल्यूलोजिक होगी क्योंकि सेल्यूलोज तो है नहीं, पेप्टिडोग्लाइकन है। पेप्टिडोग्लाइकन क्या है आपका? पॉलीसेकेराइड और बीच में कुछ अमीनो एसिड लगे रहेंगे, एकदम करेक्ट बात है। अगर ये प्रोकैरियोटिक सेल है तो क्या इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन प्रेजेंट होगी? न्यूक्लियर मेम्ब्रेन और वेल डिफाइंड न्यूक्लियस एब्सेंट होगा। खाना बनाने की आप बात करो तो ज्यादातर जो ऑर्गेनिजम्स हैं, ज्यादातर जो बैक्टीरिया है, ये खाना नहीं बना सकते, हेटेरोट्रॉफिक होते हैं। तो या तो सड़े गले मैटर पर ग्रो करेंगे, सेप्रोफिटिक होंगे, या किसी ऑर्गेनिज्म की बॉडी के अंदर चले जाएंगे, पैरासिटिक होंगे। और कुछ जो आपके ऑर्गेनिजम्स खाना बना सकते हैं बैक्टीरिया, या तो केमिकल्स को यूज करके खाना बनाएंगे या आपके लाइट एनर्जी को यूज करके खाना बनाएंगे। यह आपका किंगडम Monera की डिस्कशन है। अगर आप किंगडम Protista की बात करते हो तो ये यूकैरियोटिक होंगे, यूनिसेलुलर, है ना। सेल वॉल अगर आप देखोगे तो कुछ के अंदर पाई जाएगी, कुछ आपके प्लांट लाइक होते हैं, कुछ आपके एनिमल लाइक होते हैं, जो आप आज के लेक्चर में डिटेल में पढ़ोगे। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन क्योंकि यूकैरियोटिक है तो सबके अंदर ही पाई जाएगी। भाई जितने भी यूकैरियोटिक सेल हैं सबके अंदर वेल डिफाइंड न्यूक्लियस और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन पाई जाती है, तो ये पॉइंट डन है। खाना क्या ये बना सकते हैं? कुछ आपके ऑटोट्रॉफिक होते हैं, कुछ आपके हेटेरोट्रॉफिक होते हैं, ठीक है। यहां पर अगर आप देखोगे तो मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म आपको देखने को मिलेंगे किंगडम फंगस के अंदर, किंगडम प्लांटे के अंदर, किंगडम एनिमेलिया के अंदर। अब ये मल्टी सेल्यूलर ऑर्गेनिज्म भी किस लेवल पे मल्टी सेल्यूलर है? जैसे अगर आप देखोगे तो फंगस के अंदर लूज टिश्यू पाया जाता है, यानी कुछ सेल साथ में अरेंज होंगे और लूज टिश्यू बना लेंगे। प्लांट के लेवल पे आपको टिश्यू के ऊपर की ऑर्गेनाइजेशन देखने को मिलेगी। जैसे प्लांट में हम कहते हैं leaf is a organ, photosynthetic organ, stem is a support organ, है ना, root is an organ for absorption. तो ऑर्गन लेवल तक पहुंच चुके हैं हम, ऑर्गन सिस्टम नहीं होता वहां पे। लेकिन एनिमल्स में आप अपनी बात करोगे तो digestive system, circulatory system, respiratory system, excretory system, neurological system, immunological system, ये सारी चीजें होती हैं। तो फंगस में लूज टिश्यू, आपका यहां पर टिश्यू ऑर्गन लेवल तक पहुंच सकते हैं और एनिमल में ऑर्गन सिस्टम लेवल तक पहुंच सकते हैं। सेल वॉल की अगर आप बात करो तो यहां पे काइटिन की सेल वॉल होगी फंगस में, प्लांट में सेल्यूलोज की और एनिमल में सेल वॉल एब्सेंट होगी।
ठीक है, खाना बनाने की बात करो तो आपका फंगस खाना नहीं बना सकते, एनिमल्स खाना नहीं बना सकते, प्लांट आपका खाना बना सकते हैं, फोटोसिंथेटिक होते हैं। तो ये सारी बातें हम लोगों को थोड़ी बहुत पहले से पता थी। जब हम इन किंगडम्स की डिटेल में डिस्कशन करेंगे तो हमें बाय डिफॉल्ट सारी बातें और क्लैरिटी के साथ समझ में आने लग पड़ेंगी। जैसे अभी हम डिस्कशन करने वाले हैं आपका किंगडम Monera का, देन हम इसी लेक्चर के अंदर डिस्कशन करेंगे किंगडम Protista का, देन इसी लेक्चर के अंदर डिस्कशन करेंगे किंगडम Fungi का। तो इनके ये जो सारे के सारे कैरेक्टर्स हैं ये आपके सामने और इजीली निखर करके आ जाएंगे। प्लस किंगडम प्लांटे में आप जो भी चीजें देखोगे अगले लेक्चर के अंदर देखोगे, एंड उसके आगे आप किंगडम एनिमेलिया पढ़ोगे, तो बाय डिफॉल्ट आपको पूरी की पूरी सिस्टमैटिक्स क्लियर हो जाएगी, राइट। तो एक बार देख लेते हैं शुरू करके हमारे सारे के सारे किंगडम्स को। पहले ड्रॉबैक समझ लेते हैं आपका two kingdom system of classification का, जो मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था। भाई प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक को इन महाशय ने साथ में रख दिया है ना। आपका यूनिसेलुलर, जैसे आपका क्लेमाइडोमोनास है, यूनिसेलुलर है, इसको सेम कैटेगरी में यानी ग्रीन एल्गी में रख दिया विद स्पाइरोगायरा जो कि आपका मल्टी सेलुलर था, तो ये दिक्कत कर दी। देन हेटेरोट्रॉफिक ऑर्गेनिज्म जैसे कि आपका फंगस जो खाना नहीं बना सकता, इसको ऑटोट्रॉफिक प्लांट्स और साइनोबैक्टीरिया के साथ रख दिया। प्लस सेल वॉल कॉम्पोजिशन पे भी ध्यान नहीं दिया। आपका कैरोलस लीनियस साहब ने हर उस ऑर्गेनिज्म को किंगडम प्लांटे में रख दिया जिसमें सेल वॉल है। उन्होंने ये देखने की कोशिश नहीं करी कि वो सेल वॉल है किस चीज की। भाई काइटिन की है तो अलग किंगडम में रखो, पेप्टिडोग्लाइकन की है तो अलग किंगडम में रखो, सेल्यूलोज की है तो अलग किंगडम में रखो, एब्सेंट है तो अलग किंगडम में रखो। उन्होंने क्या बोला, नहीं यार, अपना जिनके अंदर सेल वॉल है वो सारे एक साथ, चाहे किसी भी चीज की बनी हुई हो सेल वॉल, और जिनके अंदर भी सेल वॉल नहीं है वो सारे अलग कर दो। सो क्राइटेरिया ही इतने कम थे, तो बहुत ही डिफ्यूज्ड टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन हमें यहां पर देखने को मिली, विच वाज नॉट गुड। ठीक है, तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो जितने भी प्रोकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म थे five kingdom system of classification में किंगडम Monera में चले गए, बिल्कुल चले गए। जितने भी यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म थे क्या ये सारे के सारे आपके Protista में चले गए? बिल्कुल चले गए। तो पहले अगर आप देखेंगे तो ये जो क्लेमाइडोमोनास था और ये जो क्लोरेला था ये प्लांट थे, क्योंकि इनके अंदर सेल वॉल पाई जा रही थी, तो अर्लियर इनको प्लांट किंगडम में प्लेस किया गया कैरोलस लीनियस साहब द्वारा। और जो पैरामीशियम था और जो अमीबा था ये दोनों प्रोटोजोअन्स में आते हैं। प्रोटोजोअन्स को हमने कहां रखा था? एनिमल में रखा था, तो इनको हमने एनिमल्स में रखा था। लेकिन अगर आप देखें तो पैरामीशियम, अमीबा, क्लेमाइडोमोनास और क्लोरेला सारे के सारे यूनिसेलुलर हैं और यूनिसेलुलर के साथ साथ यूकैरियोटिक भी हैं, तो इनको साथ किस में रख दिया गया? अभी करंट सिस्टम के हिसाब से Protista में रख दिया गया, क्योंकि सारे यूनिसेलुलर यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स यहीं पाए जा रहे हैं।
नाउ एक एक करके हम क्या करेंगे, सारी की सारी जो किंगडम्स है इनको अनफोल्ड करने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम किंगडम Monera के बारे में डिस्कशन करेंगे एंड देन हम किंगडम Protista के बारे में डिस्कशन करेंगे, देन किंगडम Fungi, जिसके बाद ये चैप्टर कंसोलिडेट हो जाएगा। कुछ एक्स्ट्रा टॉपिक्स है जैसे virus, viroid, prion and lichen, उनके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। एंड देन हम लोग बढ़ेंगे इन द नेक्स्ट चैप्टर, जिसमें हम किंगडम प्लांटे को अलग से पढ़ेंगे क्योंकि उसमें भी फर्दर classification है। आप एल्गी पढ़ते हो, एल्गी के अंदर भी आप green algae, brown algae, red algae पढ़ते हो। आप यू नो ब्रायोफाइट पढ़ते हो जिसके अंदर आप फर्दर लिवर वॉर्ट्स और मॉसेस को पढ़ते हो। आप टेरिडोफाइट के बारे में पढ़ते हो जहां आप हॉस्टेल्स एंड फर्न्स को पढ़ते हो। देन आप जिम्नोस्पर्म की डिटेल स्टडी करते हो, आप एंजियोस्पर्म की डिटेल स्टडी करते हो एंड देन आप ऑल्टरनेशन ऑफ जनरेशन को भी समझते हो। So it becomes really important कि आप सारी की सारी किंगडम्स को एक सीक्वेंस में पढ़ते हुए चलें। एक साइंटिस्ट हुए थे जिनका नाम था कार्ल वूज। तो कार्ल वूज साहब ने क्या किया, कार्ल वूज साहब ने जो आपके ये प्रोकैरियोट है ना, इनको भी फर्दर टुकड़ों में तोड़ दिया। Carl Woese divided kingdom Monera into two domains on the basis of what? On the basis of 16S rRNA sequencing. भाई इनका जो 16S राइबोसोमल आरएनए था उसकी सीक्वेंसिंग इन्होंने करी और देखा कि भाई आपका आर्की बैक्टीरिया की सीक्वेंसिंग अलग आती है, यू बैक्टीरिया की सीक्वेंसिंग अलग आती है। तो इसको बढ़िया तरीके से उन्होंने क्या किया, classification क्राइटेरिया के तौर पे इस्तेमाल किया। ठीक है, तो यहां पर हमें क्या देखने को मिला कि कार्ल वूज साहब ने किंगडम Monera के मेंबर्स को दो टुकड़ों में तोड़ दिया। एक टुकड़ा था जिसको हम बोलते थे आर्किया, जिसके अंदर आर्की बैक्टीरिया प्रेजेंट होते थे, <clears throat> और एक आपका था यू बैक्टीरिया, जिसके अंदर ऑब्वियसली नाम से ही पता लग रहा है यू बैक्टीरिया प्रेजेंट होते थे। ये जो आर्की बैक्टीरिया होते हैं इनको मैं प्यार से कहता हूं अपनी हर क्लास में खतरों के खिलाड़ी। क्यों? क्योंकि इनको खतरों से खेलने का बहुत शौक है। इनको हम लोग एक्सट्रीमोफाइल्स कहते हैं। एक्सट्रीमोफाइल्स मतलब आपके ऐसे ऑर्गेनिजम्स जिनको एक्सट्रीम कंडीशंस में रहना बहुत पसंद है, बहुत ज्यादा एसिडिक कंडीशन में, खौलते हुए पानी में, हाई टेम्परेचर में, हाई प्रेशर में, बहुत ज्यादा सॉल्टी कंडीशन में, बहुत ज्यादा ठंड में, हर जगह ये पाए जाते हैं। तो इनको एक्सट्रीमोफिल्स कहा जाता है। एक्सट्रीमो मतलब एक्सट्रीम कंडीशंस, है ना, और फिल का मतलब क्या हुआ, लविंग, यानी एक्सट्रीम कंडीशंस को प्यार करने वाले। और यू बैक्टीरिया जो है, इनके नाम से ही पता लग रहा है, यू का मतलब होता है ट्रू, तो ये आपके ट्रू बैक्टीरिया है। जो आपकी बैक्टीरिया की छवि है आपके मन में, वो ट्रू बैक्टीरिया की छवि है। यानी जब आप नॉर्मली बात कर रहे होते हैं एक बैक्टीरिया के बारे में, you are by default talking about the eubacteria. ठीक है, अगर मैं सिर्फ बैक्टीरिया बोलता हूं इसका मतलब मैं यू बैक्टीरिया की चर्चा कर रहा हूं। तो किंगडम Monera के सोल मेंबर्स कौन होते हैं भाई? Monera में कौन पाया जाता है? आपका बैक्टीरिया पाया जाता है, archaebacteria and eubacteria. इसके अलावा कुछ और भी ऑर्गेनिजम्स हैं जैसे माइकोप्लाज्मा वगैरह, पर मेन आपके जो मिलते हैं सोल मेंबर्स वो हैं आपके बैक्टीरिया। और बैक्टीरिया लगभग हर जगह पाए जाते हैं, मोस्ट अबंडेंट होते हैं। इन्हें कॉस्मोपॉलिटन भी कहा जाता है कि भाई ये हर जगह पाए जाएंगे। अगर आप मिट्टी में, रेत में हाथ मारोगे और एक मुट्ठी भर के अगर आप मिट्टी निकालोगे, उसमें भी हंड्रेड्स ऑफ आपको माइक्रोब्स और बैक्टीरियाज देखने को मिल जाएंगे। इनका स्ट्रक्चर तो सिंपल होता है, क्यों? क्योंकि ये प्रोकैरियोटिक है नेचर में, तो इनके पास आपके वेल डिफाइंड न्यूक्लियस और मेम्ब्रेन बाउंड ऑर्गेनेल्स तो है नहीं, लेकिन भैया इनकी जो मेटाबॉलिक डाइवर्सिटी है, जो इनका मेटाबॉलिज्म है, जिस प्रकार के रिएक्शन कर सकते हैं, जो इनका बिहेवियर है, ये काफी कॉम्प्लेक्स है। तो ये सवाल अक्सर पूछ लिया जाता है कि which of the following organism is simple in structure yet complex in behaviour, वो आपके बैक्टीरिया होंगे। ठीक है, बैक्टीरिया की अगर आप शेप देखो तो गोल गोल हो सकती है आपकी कॉकस, आपकी बैट जैसी हो सकती है, रॉड जैसी हो सकती है बेसिलस, जिसके सेंटर पे एक स्ट्रक्चर पाया जाता है, इस बेसिलस के सेंटर पे, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, एंडोस्पोर बोलते हैं। ठीक है, और यहां पर अगर आप देखोगे तो स्पाइरल शेप हो सकती है आपकी स्पाइरलम, जिसके एंड में क्या लगे रहते हैं, इसके एंड में लगे रहते हैं आपके फ्लैजेला। और यहां पर अगर आप देखोगे तो जो कॉमा शेप है ये होती है आपकी विब्रियो। ये चार आपकी बेसिक शेप है किसी भी बैक्टीरिया की, राइट। तो आपके गोलमटोल भी हो सकते हैं बैक्टीरिया, जैसे आपने सुना होगा डिप्लोकोकस या स्ट्रेप्टोकोकस जो न्यूमोनिया बीमारी कॉज करता है, राइट। तो स्ट्रेप्टोकोकस नाम में ही कोकस आ रहा है, मतलब ये आपका क्या है, आपका गोलमटोल है। ठीक है, बेसिलस जो है वो रॉड शेप होते हैं। विब्रियो जैसे कॉलेरा कॉज करने वाला विब्रियो कॉलेरी, वो आपका क्या होता है, कॉमा शेप होता है। एंड आपका स्पाइरलम जो है जैसे स्पाइरिला, वो आपका स्पाइरल शेप, स्प्रिंग शेप होता है, जिसके दोनों एंड पे क्या लगे रहते हैं, आपके फ्लैजेला लगे रहते हैं। ये इनकी चार जनरल शेप्स हैं बैक्टीरिया की। अगर आप बात करें कि बैक्टीरिया खाना कैसे बनाता है, तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूं कि मेजॉरिटी ऑफ जो बैक्टीरिया हैं ये आपके हेटेरोट्रॉफिक हैं, ये खाना नहीं बना सकते। यानी वास्ट मेजॉरिटी जो है ये आपकी हेटेरोट्रॉफिक होगी, ये खुद का खाना नहीं बना पाएगी।
तो या तो ये किसी और ऑर्गेनिज्म को हार्म करेंगे यानी पैरासिटिक होंगे, बीमारी वगैरह कॉज करेंगे, और या ये डेड और डिकेइंग मैटर पर ग्रो करेंगे यानी सेप्रोफिटिक होंगे। यानी किसी भी ऑर्गेनिज्म की, चाहे वो प्लांट हो चाहे वो एनिमल हो, जब उसकी डेथ हो जाती है तो उसके ऊपर आ करके अटैक करके उसको डिकम्पोज करने की कोशिशें कौन करते हैं? बैक्टीरिया और फंगस। तो इन्हें डिकम्पोजर्स भी बोला जाता है। अगर आप देखेंगे ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स को, तो बैक्टीरिया में ऑटोट्रॉफिक जो है ये कुछ कम ही है, बहुत ज्यादा नहीं है। तो some of the monerans are autotrophic. ये आपके लाइट एनर्जी को भी यूज कर सकते हैं, फोटोसिंथेसाइज भी कर सकते हैं। जैसे आपका ब्लू ग्रीन एल्गी है ना, तो वो आपका कुछ पिगमेंट्स कंटेन करता है like that of higher plant, यानी इसके पास पिगमेंट होते हैं लाइक क्लोरोफिल ए। तो ये आपका बढ़िया तरीके से क्या कर सकता है, फोटोसिंथेसिस कर सकता है। लेकिन कुछ आपके कीमो ऑटोट्रॉफ होते हैं, यानी ये केमिकल से एनर्जी डिराइव करते हैं, तो कुछ इनऑर्गेनिक सबस्ट्रेट होंगे जिनको ये क्या करते हैं, ऑक्सीडाइज करते हैं। ठीक है, जैसे कि आपका नाइट्रेट है, नाइट्राइट है, अमोनिया है। इनको ये क्या करेंगे भाई, नाइट्राइट, नाइट्रेट, अमोनिया, तीनों में क्या है, नाइट्रोजन प्रेजेंट है, तो इनको जब ये ऑक्सीडाइज करेंगे तो क्या मिलेगा, इनको जब ये ऑक्सीडाइज करेंगे तो हमको क्या मिलेगा, एनर्जी मिलेगी, है ना। हमको क्या मिलेगी, एनर्जी मिलेगी, यानी एटीपी मिलेगी। और साथ में इन मॉलिक्यूल्स में फंसे हुए जो नाइट्रोजन थे ये आपके क्या हो जाएंगे, रिलीज हो जाएंगे। तो ये जो आपके कीमो ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में भी हेल्प करते हैं। न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में हेल्प करते हैं मतलब कि आपके कुछ जो इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं उनमें फंसे हुए एलिमेंट्स को निकालते हैं और मिट्टी में सप्लीमेंट करते हैं, जिससे प्लांट्स उसको दोबारा से सोक कर सके, एब्जॉर्ब कर सके। तो प्लांट को जो मिनरल्स प्रदान किए जाते हैं सॉइल के अंदर, उसमें भी इन बैक्टीरियाज का इंपॉर्टेंट रोल होता है। ठीक है, तो ज्यादातर जो आपके बैक्टीरिया हैं खाना नहीं बना सकते, तो या तो ये पैरासिटिक होंगे या सेप्रोफिटिक होंगे। कुछ जो खाना बना सकते हैं ये या तो केमिकल से एनर्जी डिराइव कर रहे होंगे, इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स को ऑक्सीडाइज कर रहे होंगे, तो इन्हें कीमो ऑटोट्रॉफ बोला जाएगा, या ये लाइट एनर्जी को इस्तेमाल कर रहे होंगे, इन्हें फोटो ऑटोट्रॉफ बोला जाएगा। अब आपको मैंने बताया था कि कार्ल वूज साहब ने आपके जितने भी बैक्टीरिया हैं इन्हें दो टुकड़ों में तोड़ दिया है। एक तो यू बैक्टीरिया जिन्हें ट्रू बैक्टीरिया कहा जाता है, और एक आर्की बैक्टीरिया जिन्हें एंशिएंट बैक्टीरिया कहा जाता है या एक्सट्रीमोफिल कहा जाता है। ये हमारे खतरों के खिलाड़ी हैं, है ना, इन्हें एक्सट्रीमोफाइल कहा जाएगा। अब ये जो आर्की बैक्टीरिया है या एंशिएंट बैक्टीरिया है, ये कैसे हो सकते हैं? थर्मो एसिडोफिल्स। नाम को तोड़ने की कोशिश करो, कुछ याद नहीं करना पड़ेगा। थर्मो एसिडोफिल मतलब थर्मो मतलब बहुत हाई टेम्परेचर पे आपको देखने को मिलेंगे, और एसिडो का मतलब बहुत हाई एसिडिक कंडीशन पे आपको देखने को मिलेंगे। हाई एसिडिक कंडीशन पे, हाई एसिडिक कंडीशन मतलब लो पीएच पे आपको देखने को मिलेंगे।
तो आपके ये बहुत हाई टेम्परेचर तक भी, यानी 100 डिग्री सेल्सियस के तापमान को भी झेल सकते हैं, जिसमें आपका हाथ जल जाएगा, जिस पानी से आप you know एक सिप लेने की कोशिश भी करने से पहले हजार बार सोचोगे, उस पानी में भंगड़ा करता है ये। और आपका लो पीएच जो है, पीएच टू के आसपास भी, इसमें भी भैया ये क्या करता है, सर्वाइव करता है। हॉट स्प्रिंग्स के अंदर, यानी जहां पर आपका टेम्परेचर भी ज्यादा है और एसिडिटी भी ज्यादा है, वहां पर ये सर्वाइव कर सकते हैं। सेकंड कैटेगरी आती है आपकी मिथेनोजन की। नाम क्या है? मिथेनोजन। मिथेनोजन, मिथेनो मतलब मीथेन यानी सी एच फोर, जन मतलब जनरेट करने वाला, यानी ये ऐसे बैक्टीरिया होंगे, ये ऐसे खतरों के खिलाड़ी होंगे जो मीथेन जनरेट करेंगे, तो ये मार्शी एरियाज में मिलते हैं, यानी कीचड़ वाले इलाके में मिलते हैं। प्लस ये आपके गट ऑफ रूमिनेंट्स में भी मिलते हैं, यानी ऐसे एनिमल्स, ऐसे रूमिनेंट्स जो घास खाते हैं, उनके गट में, उनके डाइजेस्टिव ट्रैक्ट में ये देखने को मिलते हैं, ठीक है। और इसीलिए वो जो आपके you know ruminants होते हैं, उनके गोबर में अच्छी खासी मात्रा में मीथेन पाई जाती है, जिसको आपको रिलीज कराना होता है by putting that dung into a biogas plant या गोबर गैस प्लांट। तो जब आप उस गोबर को प्रॉपरली ट्रीट करते हो तो आपको मीथेन गैस देखने को मिलती है जो फ्लेमेबल होती है, तो ऑब्वियसली आप इसको अलग-अलग जगह पर इस्तेमाल कर सकते हैं। ये एक प्रैक्टिकल एप्लीकेशन हो जाएगी मिथेनोजेंस की। हेलोफाइल, हेलो का मतलब क्या होता है? ये वो वाला हेलो नहीं है जो आप और मैं करते हैं क्लास में आने से पहले, है ना। ये जो है इसका मतलब होता है सॉल्ट, यानी ऐसे बैक्टीरिया जो सॉल्ट को बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, तो एक्सट्रीमली सॉल्टी इलाकों में ये पाए जा सकते हैं। और आर्की बैक्टीरिया इतनी खतरनाक जगहों पर मिलता क्यों है, इसमें क्या है ऐसा? इसमें भैया जो सेल वॉल है इसकी, ये डिफरेंट होती है। सेल वॉल जो है इस आर्की बैक्टीरिया की, इट इज वेरी डिफरेंट. अगर आप इसकी सेल वॉल के बारे में दो पॉइंट लिखना चाहें तो लिख सकते हैं। पहला कि यूजुअली जो सेल वॉल होती है आपके बचे हुए बैक्टीरिया की, वो किसकी बनी होती है? पेप्टिडोग्लाइकन की। लेकिन यहां जो आपकी सेल वॉल है ये किसकी बनती है? सूडोम्यूरिन की बनती है। इस सूडोम्यूरिन की सेल वॉल में आपको क्या देखने को मिलते हैं? ब्रांच्ड लिपिड्स देखने को मिलते हैं, यानी जो लिपिड आपको मिलेंगे वो ब्रांच हो रखे होंगे, जो कि इसको एडिशनल स्टेबिलिटी प्रोवाइड करते हैं। प्लस बाकी सेल वॉल्स में आपको एस्टर लिंकेज देखने को मिलती है, यहां पर इन महाशय के अंदर आपको ईथर लिंकेज देखने को मिलेगी, जो इसे एडिशनल स्टेबिलिटी प्रोवाइड करती है। तो ये सारी वो चीजें हैं जिस वजह से आपका आर्की बैक्टीरिया ज्यादा सर्वाइव कर सकता है एक यू बैक्टीरिया के कंपैरिजन में एक्सट्रीम कंडीशंस के अंदर। ये वो सारे के सारे कैरेक्टर्स हैं। अगर आप देखेंगे मिथेनोजन के बारे में, तो मिथेनोजन जो है गट ऑफ रूमिनेंट्स में भी पाया जाता है, यानी ऐसे ऑर्गेनिज्म जो घास खाते हैं उनके गट के अंदर, उनके डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर ये पाया जाएगा, जैसे काव और बफेलो के अंदर। और ये आपका बायोगैस में जो मीथेन बनती है वो बनाने में हेल्प करता है, क्योंकि यही बैक्टीरिया है जिनको हम मिथेनोजन कह रहे हैं। तो एक्चुअल में आप बायोगैस में जो मीथेन बना रहे हो वो किसकी वजह से बन रही है? वो इन आर्की बैक्टीरिया की वजह से बन रही है।
दूसरे जो बैक्टीरिया होते हैं इनको हम कहते हैं यू बैक्टीरिया या ट्रू बैक्टीरिया। तो ज्यादातर इनमें से खाना नहीं बना सकते, तो ये आपके मोस्ट अबंडेंट होंगे, है ना। अब खाना नहीं बना सकते तो डेड एंड डिकेइंग मैटर पे ग्रो करेंगे, यानी डिकम्पोजर की तरह काम करेंगे। एंड अगर खाना बना सकते हैं तो लाइट एनर्जी को यूज करके भी खाना बना सकते हैं और इनऑर्गेनिक केमिकल्स को भी यूज करके खाना बना सकते हैं। ये हम लास्ट स्लाइड के अंदर ही देख चुके थे। यहां पर chemo autotroph, photo autotroph, parasitic, saprophytic, same जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है बैक्टीरिया का, ये आपको यू बैक्टीरिया में देखने को मिलेगा। साइनोबैक्टीरिया मैंने आपको बताया था, जिसे ब्लू ग्रीन एल्गी कहते हैं, इसमें आपका क्लोरोफिल ए जैसे पिगमेंट पाए जाएंगे जो हायर प्लांट में पाए जाते हैं। तो जैसे हायर प्लांट आपका बहुत ज्यादा एक्टिवली फोटोसिंथेसाइज कर सकते हैं, अपना खाना तैयार कर सकते हैं, उसी हिसाब से आपके ये जो है साइनोबैक्टीरिया ये भी बहुत ही ज्यादा बढ़िया तरीके से खाना अपना प्रिपेयर कर पा रहे होंगे। ठीक है, तो ये भी अच्छे खासे फोटोसिंथेटिक होते हैं। इसके अलावा बैक्टीरिया की और भी कुछ जनरल प्रॉपर्टीज हैं जो हमें देखनी है यहां पर, और ये सारी प्रॉपर्टीज आपको कुछ हद तक पता होंगी, लेकिन थोड़ा बहुत हम इस पे इलेबोरेशन और देखेंगे। साइनोबैक्टीरिया जो है ये आपका एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स कर देते हैं। एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स करने का क्या मतलब है? एटमॉस्फेयर में आपकी बहुत ज्यादा नाइट्रोजन है, 78-79% आपकी नाइट्रोजन मौजूद है, लेकिन वो जो नाइट्रोजन है ना, ये एन ट्रिपल बॉन्ड एन के फॉर्मेट में पाई जा रही है, यानी दो जो नाइट्रोजन है डाई नाइट्रोजन, इनके बीच में तीन कोवेलेंट बॉन्ड्स हैं और ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग होते हैं। हमारी बॉडी के पास या किसी भी प्लांट के पास वो ताकत नहीं है कि इन तीन बॉन्ड्स को तोड़ दिया जाए, क्योंकि बॉन्ड टूटने में बहुत ज्यादा एनर्जी लगानी पड़ती है, इतनी एनर्जी हमारे पास नहीं है। तो कुछ बैक्टीरिया को भगवान ने एक कला सौंपी है कि भैया आप ये जो डाई नाइट्रोजन है आप इसको किसमें कन्वर्ट कर सकते हो, आप इसको अमोनिया में कन्वर्ट कर सकते हो। ठीक है, और इस अमोनिया को प्लांट उठा लेता है और फर्दर अलग-अलग तरीके से जो है इसको अपनी बॉडी में कैप्चर कर लेता है। अमीनो एसिड का अमीनो ग्रुप बना लेता है, नाइट्रोजन बेसिस बना लेता है आपका न्यूक्लियोटाइड बनाने के लिए। तो अलग-अलग तरीके से अमोनिया, नाइट्राइट, नाइट्रेट को जो है उठा लिया जाता है। इसे हम कहते हैं नाइट्रोजन फिक्सेशन। आपका जो नाइट्रोजन है एटमॉस्फेयर के अंदर उसको हम लोग क्या करते हैं यहां पर फिक्स करते हैं और आपका अमोनिया तैयार कर लेते हैं। तो यहां पर एनाबीना और नॉस्टॉक जैसे जो साइनोबैक्टीरिया हैं वो जाने जाते हैं बखूबी for fixing the atmospheric nitrogen. इनमें कुछ स्पेशलाइज्ड सेल्स होते हैं जिनको हेटेरोसिस्ट कहा जाता है। ये सवाल आपका पूछा जाता है, यानी इनमें कुछ नॉर्मल सेल्स हैं जो कि आपके नॉर्मल वेजिटेटिव सेल्स कहलाते हैं, लेकिन कुछ ऐसे सेल्स हैं जिनको आप हेटेरोसिस्ट बोलते हो। हेटेरोसिस्ट इन्हें इसलिए बोला जाता है क्योंकि इनके ऊपर एक कवर होता है जो कि ऑक्सीजन को इन सेल्स के अंदर नहीं आने देता। अब ऑक्सीजन के अंदर आने से प्रॉब्लम क्या है? अगर ऑक्सीजन अंदर आ जाएगा तो ये जो बैक्टीरिया है इनमें एक एंजाइम होता है नाइट्रोजिनेज, वो इनएक्टिव हो जाएगा। It is very very harmful for that enzyme to have oxygen around it. इसीलिए ऑक्सीजन को वहां पर नहीं आने दिया जाता। ऑक्सीजन की प्रेजेंस में नाइट्रोजन फिक्सेशन कर पाना बहुत ही मुश्किल है, इसीलिए एक एक्स्ट्रा कवर बना दिया जाता है और कुछ स्पेशल सेल्स आपको देखने को मिलते हैं जिनको आप हेटेरोसिस्ट कहते हो। ठीक है, अब कीमोसिंथेटिक ऑटोट्रॉफिक बैक्टीरिया मैंने आपको बताया था, अलग-अलग इनऑर्गेनिक सब्सटेंसेस जो हैं इनको क्या करते हैं, ऑक्सीडाइज करते हैं। जैसे अगर आपको नाइट्रोजन निकालना है तो आप नाइट्रेट, नाइट्राइट या अमोनिया को क्या करोगे, ऑक्सीडाइज करोगे। जब आप इनको ऑक्सीडाइज करोगे तो आपको एटीपी भी मिल जाएगी, साथ में आपका नाइट्रोजन भी रिलीज हो जाएगा। तो ये आपके न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में भी हेल्प करते हैं। अगर आप नाइट्रोजन के कंपोनेंट्स को ऑक्सीडाइज कर रहे हो तो आपको नाइट्रोजन मिल जाएगा मिट्टी में और एटीपी मिल जाएगी। अगर आप फास्फोरस से रिलेटेड कंपाउंड्स को ऑक्सीडाइज कर रहे हो जैसे फॉस्फेट वगैरह को, तो फास्फोरस मिल जाएगा मिट्टी में और एटीपी मिल जाएगी। अगर आपका आयरन से रिलेटेड कंपाउंड्स हैं जैसे फेरेट, तो आपको आयरन मिल जाएगा। सल्फेट वगैरह है तो आपको सल्फर मिल जाएगा। तो ओवरऑल ये जो कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया होते हैं ये न्यूट्रिएंट साइक्लिंग में हेल्प करते हैं। जो हेटेरोट्रॉफिक बैक्टीरिया होते हैं ना, जो खुद का खाना स्वयं नहीं बना सकते, ये काफी सारे हमारे जो ह्यूमन अफेयर है इनमें हेल्प करते हैं। जैसे कि भाई ये दही जमाने का काम करते हैं दूध से, तो यहां पर जो बैक्टीरिया आता है जिसको हम लोग लैक्टोबैसिलस कहते हैं, ये आपका क्या है, हेटेरोट्रॉफिक है। लैक्टो मतलब दूध, बेसिलस मतलब रॉड शेप, जो हमने शेप्स देखी थी ना, कॉकस, बेसिलस, स्पाइरिलम, विब्रियो। तो कई बार आपको बैक्टीरिया के नाम से भी पता लग जाएगा कि उसकी शेप कैसी है। एंड आपका एंटीबायोटिक यानी दवाइयां भी बना सकते हैं, है ना। जैसे आपका स्ट्रेप्टोमाइसिन जो है ये आपको कहां से मिलता है, बैक्टीरिया से ही मिलता है। ठीक है, नियोमाइसिन जो है ये कहां से मिलता है, आपका बैक्टीरिया से ही मिलता है। एंड आपका नाइट्रोजन भी फिक्स करता है लेग्यूम रूट्स में, जो हमने देखा। तो लेग्यूम रूट्स में खासकर जो आपका एग्जाम्पल आता है, ये हम आगे भी पढ़ेंगे मिनरल न्यूट्रिशन में, ये आपका राइजोबियम होता है। ये लेग्यूम रूट्स के साथ मिलकर के जुड़ करके नाइट्रोजन फिक्स करने में हेल्प करता है। कुछ जो है इनमें से बीमारी कॉज करते हैं, जैसे कि आपका बीमारी का नाम हो जाएगा CTCT, cholera, typhoid, citrus canker and tetanus, है ना। तो अगर आप चाहो तो इनके पॉजिटिव एजेंट्स का भी नाम लिख सकते हो। कॉलेरा का क्या हो जाएगा आपका, विब्रियो कॉलेरी। अभी हमने पढ़ा था विब्रियो क्या था, कॉमा शेप आपका बैक्टीरिया था, तो विब्रियो कॉलेरी हो जाएगा। टाइफॉइड क्या हो जाएगा आपका, साल्मोनेला टाइफी, साल्मोनेला टाइफी या साल्मोनेला टाइफीमूरियम। टिटनस क्या हो जाएगा, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी।
नाम में ही टिटेनी है तो टिटनस कॉज करेगा, साफ साफ पता लग रहा है। एंड आपका यहां पर सिट्रस कैंकर हो जाएगा, तो ये क्या हो जाएगा आपका जेंथोमोनास सिट्री, ये क्या हो जाएगा आपका जेंथोमोनास सिट्री। ठीक है, ये आपके चारों के चारों कॉजेटिव एजेंट्स हो जाएंगे अलग-अलग बैक्टीरियल डिजीजेस के। नाउ एक और आपका इंपॉर्टेंट यहां पर देखने को मिलता है ऑर्गेनिज्म जिसका नाम है माइकोप्लाज्मा। तो ये आपका स्मॉलेस्ट लिविंग सेल है। मैंने आपको जिस टाइम पे सेल पढ़ाया था मैंने आपको इसका साइज बताया था कि आपका 0.3 माइक्रोन के आसपास इसकी क्या होती है, लेंथ होती है। ठीक है, और आपका माइकोप्लाज्मा भी, भी स्पेसिफिकली पीपीएलओ का साइज अगर आप देखो तो इससे भी कम होता है, 0.1 माइक्रोन के आसपास, but it is a mycoplasma, तो बाय डिफॉल्ट हम कहते हैं कि ये सबसे छोटे हैं। ये आपके एक सेल वॉल को लैक करते हैं, और सेल वॉल क्या प्रोवाइड करता है, रिजिडिटी प्रोवाइड करता है, एक शेप प्रोवाइड करता है। तो इनकी कोई शेप नहीं होती, तो इनको क्या कहा जाता है, प्लियोमॉर्फिक कहा जाता है। प्लियो मतलब चेंजिंग, मॉर्फिक मतलब मॉर्फोलॉजी। तो ये अपनी मॉर्फोलॉजी चेंज करते रहते हैं, यानी शेप चेंज करते रहते हैं। जैसे जोकर आपको अलग-अलग भेस बना करके हंसाता रहता है, उसी हिसाब से ये भी आपको अलग-अलग भेस धारण करके हंसाते रहते हैं, मतलब नॉट डायरेक्टली हंसाते रहते हैं, मतलब अपना भेस बदलते रहते हैं, इसीलिए इन्हें जोकर ऑफ प्लांट किंगडम बोला। जोकर ऑफ प्लांट किंगडम क्यों बोला सर, ये तो किंगडम Monera में आ रहा है। भाई पहले ही प्लांट किंगडम में था ना, जब कैरोलस लीनियस साहब ने two kingdom system of classification दिया था तो ये बैक्टीरिया के साथ प्रेजेंट था, तो नाम इसका चेंज नहीं किया है। कैन सर्वाइव विदाउट ऑक्सीजन, यानी विद ऑक्सीजन तो रह ही सकता है, ये विदाउट ऑक्सीजन भी सर्वाइव कर सकता है, और पैथोजेनिक होता है इन प्लांट्स एंड एनिमल्स। जैसे प्लांट्स में आपका लिटिल लीफ कॉज कर देता है, फाइलॉइडी कॉज कर देता है, है ना, अलग-अलग आपके ऑर्गेनिजम्स में अलग-अलग बीमारी कॉज ये करता है। और एनिमल्स में भी आपका न्यूमोनिया जैसी बीमारी कॉज कर सकता है, नॉट एग्जैक्ट न्यूमोनिया बट आपका थोड़ा माइल्ड टाइप ऑफ न्यूमोनिया जो है ये आपका कॉज कर सकता है, है ना। इसीलिए क्या बोला, प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, वो भी तो इसी का पार्ट है ना, माइकोप्लाज्मा का ही। तो प्लूरो न्यूमोनिया लाइक ऑर्गेनिज्म, तो न्यूमोनिया लाइक डिजीज ये कॉज कर सकता है, ऐसा हम लोग लिख सकते हैं, न्यूमोनिया लाइक डिजीज ये यहां पर ये कॉज कर सकता है। ठीक है दोस्त, तो ये आपका हो गया माइकोप्लाज्मा। इसके बारे में चार ही पॉइंट आपको पढ़ने होते हैं। सबसे छोटा है साइज में, ऑक्सीजन के बिना रह सकता है, सेल वॉल लैक कर सकता है और पैथोजेनिक होता है। प्लांट में भी एनिमल में भी अलग-अलग बीमारियां कॉज कर सकता है, जिनमें से एक दो का रेफरेंस मैंने आपको यहां पर दे दिया है।
Now it's time to understand about Protista in detail. Protista के बारे में कुछ बातें आपको पहले ही बता देता हूं जिससे आपको थोड़ी ज्यादा क्लैरिटी आ जाए, और जब आप Protista को पढ़ रहे हो अगले कुछ स्लाइड्स के अंदर तो आपको पहले से एक बेहतर आइडिया हो Protista का, that what is it. So Protista में आप ना पांच अलग-अलग क्लासेस को पढ़ते हो, पांच अलग-अलग कैटेगरीज को पढ़ते हो। सबसे पहले क्राइजोफाइट, देन डाइनोफ्लैजेलेट, देन यूग्लिनॉइड। याद करने की जरूरत नहीं है क्योंकि अल्फाबेटिकल सीक्वेंस में आ रहे हैं। क्राइजोफाइट सी से स्टार्ट हो रहा है, डाइनोफ्लैजेलेट डी से, यूग्लिनॉइड ई से, सी डी ई एकदम सीक्वेंस में आ रहे हैं। देन आपका स्लाइम मोल्ड एंड देन आपका प्रोटोजोवन। और यहां पर आपको इनके कैरेक्टर्स अगर याद करने हैं, मैं सिर्फ आपको एक बात बताऊंगा और आपको सारे कैरेक्टर्स याद हो जाएंगे। जब आप प्रोटोजोआ, जब आप सॉरी Protista के अंदर एक सीक्वेंस में बढ़ते हो फ्रॉम क्राइजोफाइट टू प्रोटोजोआ, तो आप plant like character to animal like character बढ़ रहे होते हो। भाई प्रोटोजोआ को हमने two kingdom system of classification में कहां रखा था? एनिमल्स में, क्योंकि उसमें सेल वॉल नहीं थी। क्राइजोफाइट को हमने कहां रखा था? प्लांट में। डाइनोफ्लैजेलेट को कहां रखा था? प्लांट में। तो डाइनोफ्लैजेलेट और क्राइजोफाइट जो है ना, इनमें अच्छा खासा फोटोसिंथेसिस होता हुआ दिखाई दे रहा होगा। बीच में जो आ रहा है यूग्लिनॉइड, ये मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करता है, बहुत स्पेशल प्रॉपर्टी है इसकी, यानी जब इसको सनलाइट मिलेगी तो ये फोटोसिंथेसिस करेगा, अदरवाइज ये एनिमल लाइक बिहेव करेगा और प्रिडेट करेगा खुद से छोटे ऑर्गेनिजम्स को। और एंड के जो है स्लाइम मोल्ड और प्रोटोजोआ, ये आपके एनिमल की तरह बिहेव कर रहे होंगे, खुद का खाना खुद नहीं बना सकते, ठीक है। और सेल वॉल की प्रेजेंस भी इसी हिसाब से क्या होती जाएगी, आपकी चेंज होती जाएगी। भाई क्राइजोफाइट और डाइनोफ्लैजेलेट खूब खाना बना रहे हैं तो उनमें सेल वॉल भी होगी प्लांट जैसी। यूग्लिनॉइड आपका बीच में आ रहा है तो बीच में सेल वॉल प्रेजेंट हो ऐसा तो कुछ होता नहीं है, तो उसमें एक स्पेशल लेयर पाई जाती है, पेलिकल, प्रोटीन की बनी हुई पेलिकल पाई जाती है जो यूग्लिना को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती है। पर आपकी सेल वॉल यहां नहीं होगी, उसकी जगह पेलिकल आ जाएगी। और बाद के जो दो हैं वो एनिमल लाइक है, तो उनमें सेल वॉल ऑटोमेटिकली एब्सेंट होती हुई आपको क्या होगी, दिखाई दे जाएगी, राइट। तो ये चीज जो है आपको यहां पर देखनी होती है। तो सबसे पहले क्या आता है आपका क्राइजोफाइट। टिम टिम पेन ले लेता हूं क्योंकि काफी चीजें समझानी है। सबसे पहले क्राइजोफाइट, तो आपका क्या हो रहा है, ये प्लांट लाइक है तो फोटोसिंथेटिक होंगे, और सबसे ज्यादा फोटोसिंथेटिक होंगे क्योंकि पहली कैटेगरी है, तो इन्हें चीफ प्रोड्यूसर ऑफ ओशन कहा जाता है। इसमें एक डायटम आता है जिसको चीफ प्रोड्यूसर ऑफ ओशन कहा जाता है, यानी सबसे ज्यादा फोटोसिंथेटिक ये है। फिर डाइनोफ्लैजेलेट सेकंड कैटेगरी, ये भी अच्छा खासा फोटोसिंथेटिक देखने को मिलेगा। फिर आता है आपका यूग्लिनॉइड, ये बीच में आ रहा है तो ये आपका सनलाइट की प्रेजेंस में खाना बनाएगा, सनलाइट की एब्सेंस में खाना नहीं बनाएगा, दोनों की तरह बिहेव करेगा। तो मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन शो करता है भाई, फोटोसिंथेटिक होगा in the presence of light और हेटेरोट्रॉफिक होगा, शिकार करेगा in the absence of light, इसे मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कहा जाता है।
आगे अगर आप देखेंगे तो slime mould, S for slime mould, S for saprophytic होगा, यानी सड़े गले मैटर पे ग्रो करेगा, जो कि फंगस की एक प्रॉपर्टी थी। और प्रोटोजोअन, नाम क्या है? प्रोटो, प्रोटो मतलब प्रिमिटिव, जोअन्स, जोअन्स मतलब मूव करने वाले, यानी एनिमल लाइक। तो ये हमारे ही रिलेटिव हैं, तो हमारे अंदर सेल वॉल नहीं है, हम खाना नहीं बनाते, तो इनमें भी सेल वॉल नहीं है, ये भी खाना नहीं बनाते, ये भी आपका प्रीडेटर या पैरासाइट की तरह बिहेव करेंगे। ठीक है, तो ये आपके कुछ प्रॉपर्टीज हैं, ये आपके कुछ फीचर्स हैं जो आपको पढ़ने होते हैं इन सारे के सारे ऑर्गेनिजम्स के बारे में। अगर आप क्राइजोफाइट देखो तो क्राइजोफाइट आपके ज्यादातर कहां मिलेंगे? फ्रेश वाटर में मिलेंगे और मेराइन वाटर में भी पाए जा सकते हैं, और ये फोटोसिंथेटिक होंगे। क्राइजोफाइट में मिलता क्या क्या है? Chrysophyte contain two different type of organisms, it contains diatoms and desmids. Desmids को प्यार से गोल्डन एल्गी भी कहा जाता है। नाम ही है गोल्डन एल्गी, एल्गी यानी खाना बना रहे होंगे, प्लांट लाइक कैरेक्टर इनमें होंगे। डायटम्स के नाम को ही तोड़ करके आप समझ सकते हो कि इसमें दो पार्ट्स होंगे डायटम की बॉडी में। डायटम, तो इसमें एक सोप बॉक्स लाइक स्ट्रक्चर बनता है जिसमें एक ऊपर वाला पार्ट है, नीचे वाला पार्ट जिसमें आप सोप रखते हो, और एक ऊपर वाला पार्ट है जो कि सोप को ढकता है। तो ये जो लोअर वाला पार्ट है इसको आप कहते हो हाइपोथिका, हाइपो मतलब नीचे, हाइपोथिका, और जो ऊपर वाला पार्ट है इसको आप कहते हो एपिथिका, एपिथिका मतलब ऊपर वाला पार्ट। ठीक है, और यहां पर अगर आप देखोगे मेरे दोस्त तो आपको क्या देखने को मिलेगा? सिलिका की डिपोजिशन देखने को मिलेगी। ये जो आपके डायटम्स हैं इनके ऊपर सिलिका जमा हो जाती है, जो कि इनको क्या बनाती है? ग्रिटी बनाती है, दरदरा बनाती है। जैसे आपका सैंड पेपर होता है ना, जो कि आपका रस्ट उतारने के काम आता है। आपके घर में अगर किसी चीज को जंग लग जाए तो सैंड पेपर लाके घिस देते हो, क्योंकि वो सैंड पेपर जो है वो खुद भी दरदरा है, तो रस्ट के साथ बढ़िया तरीके से एक्ट करके उसको रिमूव कर सकता है। सिमिलरली यहां पर ये जो दरदरा नेचर है ना, ये पॉलिशिंग के काम आता है। प्लस इसके अंदर से जो छोटे-छोटे आपके मिट्टी के पार्टिकल हैं सिलिका के, इसके बीच में आपका गैप भी आपको मिल जाता है, तो इनको फिल्ट्रेशन प्रोसेस के लिए भी यूज किया जाता है। तो ऑयल और सिरप की फिल्ट्रेशन प्लस पॉलिशिंग के लिए इस ग्रिटी मैटर का इस्तेमाल किया जाता है। और बिलियंस ऑफ ईयर्स तक जब डायटम्स आपके ओशन में पाए जाते हैं, क्योंकि है ना फ्रेश और खारे पानी में पाए जा सकते हैं, तो खारे पानी वाले जो होंगे, समुद्र वाले जो होंगे, वो जब इनकी डेथ होती जाएगी तो ये नीचे तली पर जमा होते जाएंगे, समुद्र के आपके सबसे निचले भाग पे जमा होते जाएंगे और बना लेंगे डायएटमेशियस अर्थ, यानी डायएटम्स की मरी हुई डेड बॉडी से बना हुआ सरफेस डायएटमेशियस अर्थ कहलाएगा, जिसको आप लोग एक्सट्रैक्ट करके आपका पॉलिशिंग और फिल्ट्रेशन के लिए ग्रिटी मटेरियल तैयार कर सकते हो। और ये जो डायएटमेशियस आपके पार्टिकल्स हैं, है ना, जो डाई एटम से बने हैं, इनको आप क्या बोलोगे? ये जो डाई एटम होता है बहुत फोटोसिंथेटिक होता है, तो इसको आप क्या बोलोगे? आपका चीफ प्रोड्यूसर ऑफ ओशन, क्योंकि सबसे ज्यादा ये खाना बनाता है। चीफ प्रोड्यूसर ऑफ ओशन, सबसे ज्यादा खाना आपका ये बनाता है, बहुत फोटोसिंथेटिक ये होता है। अगर आप देखोगे अगला एग्जाम्पल, तो ये है आपका डायनोफ्लैजेलेट। अब नाम से क्या पता लग रहा है, डायनोफ्लैजेलेट, डाय मतलब दो, फ्लैजेलेट मतलब फ्लैजेला, यानी ये जो ऑर्गेनिज्म है इसमें दो फ्लैजेला आपके पाए जाएंगे, ठीक है। और स्टिफ सेल्यूलोज की सेल वॉल होगी, ये मराइन पानी में ज्यादा मिलते हैं, खारे पानी में, और फोटोसिंथेटिक होते हैं। लेकिन इनका स्ट्रक्चर कैसा होगा, दो फ्लैजेला इनमें पाए जाएंगे और स्टिफ सेल्यूलोज की सेल वॉल यहां पर होगी, ठीक है। तो एक पॉइंट यहां पर हमें लिखना है कि they will have stiff cellulosic cell wall, stiff cellulosic cell wall. अगर आप यहां पर देखेंगे अगली कैटेगरी, तो अगली कैटेगरी क्या आएगी आपकी, यूग्लेनॉइड। यूग्लेनॉइड का सबसे प्राइम एग्जांपल है यूग्लीना, और इसको क्या कहा जाता है, connecting link between plant and animals, यानी ये आपका प्लांट की तरह भी बिहेव करता है और एनिमल की तरह भी बिहेव करता है, इसे कनेक्टिंग लिंक कहा जाता है, connecting link between plant and animal. यानी अगर जब सनलाइट है तो ये प्लांट की तरह बिहेव करेगा, अदरवाइज ये एनिमल की तरह बिहेव कर देगा। Connecting link between plants and animals, ठीक है। तो ये आपका क्या हो जाएगा भैया, युगलिना हो जाएगा। अब अगर आप देखोगे तो ये आपका फ्रेश पानी में मिलता है और ठहरे हुए पानी में मिलता है, जैसे पॉन्ड वगैरह का पानी हो गया, उसके अंदर ये आपके लाइट की प्रेजेंस में तो खाना बना पाएंगे, लाइट की एब्सेंस में खाना नहीं बना पाएंगे, यानी बीच के हो गए। पहले के दोनों खाना बना रहे थे, बीच का हो गया तो खाना बनाएगा भी नहीं भी बनाएगा। पहले के दोनों में आपकी सेल वॉल देखने को मिल रही थी, इसके ऊपर सिलिका की डिपोजिशन थी सेल वॉल पे, इसमें आपकी सेल्यूलोज की सेल वॉल थी। यहां आपका एक प्रोटीन का लेयर मिलेगा पेलिकल, जो कि सेल वॉल की जगह प्रेजेंट होगा, यानी यहां सेल वॉल नहीं है, यहां आपका पेलिकल नाम का लेयर आपको देखने को मिलेगा। अगला जो है ये है आपका slime mould, S for slime mould, S for saprophytic. तो ये क्या करता है, ये आपका यूजुअली सड़े गले मैटर के ऊपर ग्रो करता है। जब फेवरेबल कंडीशन होती है तो बहुत सारे स्लाइम मोल्ड्स आकर के क्या बना लेते हैं, एक एग्रीगेशन बना लेते हैं। जब अच्छा माहौल होता है ना, समझ लो किसी दोस्त की बर्थडे पार्टी है, तो काफी सारे स्लाइम मोल्ड्स आपके आकर के एक बहुत ही ज्यादा बड़ा स्ट्रक्चर बना लेंगे, काफी फीट लंबा हो सकता है ये स्ट्रक्चर। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, प्लाज्मोडियम।
ठीक है, इस स्ट्रक्चर को हम लोग प्लाज्मोडियम बोलते हैं। और जैसे ही आपकी अनफेवरेबल कंडीशन आएंगी, समझ लो भैया तुम लोग पार्टी कर रहे थे फैंटा पी करके, है ना, और आंटी ने पुलिस बुला ली, सच में बारह बज रहे थे, तुमने बहुत जोर से डीजे बजा रखा था, सारे दोस्त इकट्ठे हो गए, प्लाज्मोडियम बन गया फेवरेबल कंडीशन में। लेकिन अब जब आंटी ने पुलिस बुला ली तो अनफेवरेबल कंडीशन आ गया, भाई सब लोग जो है अपना बढ़िया तरीके से चद्दर वद्दर ओढ़ के छिप जाओगे, है ना, सब लोग अपना बढ़िया तरीके से चद्दर वद्दर ओढ़ के छिप जाओगे, यानी अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करोगे, इस तरीके से अपने आप को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करोगे। तो फ्रूटिंग बॉडी का निर्माण होगा, जहां पर आपको ऊपर की साइड कहां देखने को मिलेंगे, टिप्स की साइड स्पोर्स देखने को मिलेंगे, जो कि खुद भी आपके क्या होंगे, प्रोटेक्टेड होंगे, ठीक है, क्योंकि स्पोर्स जो है ये आपको हार्मफुल कंडीशंस जो आती हैं, अनफेवरेबल कंडीशन जो आती है, उससे टाइड ओवर करने में बचाते हैं, उससे पास करने में आपकी हेल्प करते हैं। तो फ्रूटिंग बॉडी होगी जो आपकी अनफेवरेबल कंडीशन में बनेगी, और यहां पर बन जाएंगे साथ में आपके क्या, स्पोर्स, ठीक है। ये स्पोर्स आगे एयर से डिस्पर्स हो जाएंगे, बहती हवा से थे ये, तो एयर से डिस्पर्स हो जाएंगे और जहां भी गिरेंगे नया स्लाइम मोल्ड आपका तैयार कर देंगे। तो ये अच्छी परिस्थिति में सारे स्लाइम मोल्ड एक पास आ जाते हैं, क्यों? क्योंकि पार्टी का माहौल बन चुका है, किसी का बर्थडे है, फेवरेबल कंडीशन है, सारे साथ आ गए। जैसे पुलिस आई, सब लोग अपना ठिकाना ढूंढ रहे हैं और एक ऐसा रूप धारण कर रहे हैं जिसमें बहुत ज्यादा लंबे टाइम तक किसी की पकड़ में ना आए, तो ये स्पोर्स बना लेते हैं। और उसके बाद फर्दर क्या होगा आपका, ये उड़ जाएंगे हवा से और जहां भी गिरेंगे वहां पर ये जर्मिनेट कर जाएंगे। तो ये कंडीशन देखने को मिलती है। प्रोटोजोअन्स यानी प्रिमिटिव रिलेटिव ऑफ एनिमल्स, तो जाहिर सी बात है प्रीडेटर और पैरासाइट की तरह काम करेंगे, इनमें सेल वॉल भी एब्सेंट होगी, प्लस आप अगर देखोगे तो ये खाना भी नहीं बनाएंगे, सेल वॉल तो एब्सेंट होगी, ये हेटेरोट्रॉफिक भी होंगे, जो कि यूजुअली इनको होना भी चाहिए क्योंकि एनिमल लाइक है, तो जाहिर सी बात है। दो बार लिख दिया है क्या, हेटेरोट्रॉफिक, है ना। ये इनके कुछ बेसिक फीचर्स थे। अब प्रोटोजोअन भी अलग-अलग टाइप के हो सकते हैं डिपेंडिंग अपॉन ये चलते कैसे हैं। अगर ये सूडोपोडिया बनाते हैं यानी अमीबा जैसे हुए तो अमीबॉइड प्रोटोजोअन, अगर ये सिलिया कैरी करते हैं तो सिलिएटेड प्रोटोजोअन, अगर ये फ्लैजेला कैरी करते हैं तो फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन, और अगर ये आपका infectious spore like stage contain करते हैं जैसे कि आपका मलेरियल पैरासाइट में होता है, प्लाज्मोडियम में होता है, तो अगर ये इन्फेक्शियस स्पोर लाइक स्टेज बनाते हैं तो स्पोरोजोअन, स्पोर से वर्ड आया है स्पोरोजोअन। तो चार तरीके की डिवीजन इनमें भी देखने को मिलती है। बेसिक कैरेक्टर्स हम लोग समझ ही चुके हैं, थोड़ा और चल के देखते हैं कि भाई इनके बारे में क्या-क्या लिखा हुआ है, क्या-क्या बातें हमें एक्स्ट्रा समझनी है।
भाई क्राइजोफाइट में दो प्रकार के ऑर्गेनिजम्स आएंगे, डायटम्स जो कि चीफ प्रोड्यूसर ऑफ ओशंस थे, एंड आपका गोल्डन एल्गी जिनको हम डेस्मिड बोल रहे थे, ये भी अपना खाना बना सकते हैं, ये बात हमें पता है। सेल वॉल जो है आपकी डायटम्स की, ये आपकी इनडिस्ट्रक्टिबल होती हैं, तभी तो आपकी समुद्र की तली पर जमा हो जाती हैं बिलियंस ऑफ ईयर्स बाद भी, क्योंकि इनके ऊपर सिलिका जमा होता है तो ये टूटती नहीं है बहुत आसानी से। ठीक है, डायटम्स का जो स्ट्रक्चर है इसमें दो ओवरलैपिंग शेल्स होंगे जो कि सोप बॉक्स जैसे दिखाई देंगे, एक आपका ऊपर वाला शेल होगा, एक आपका नीचे वाला शेल होगा। ठीक है, डायटम्स जो है जब इनकी डेथ होती रहेगी तो बिलियंस ऑफ ईयर्स तक भी ये डिपॉजिट होते रहेंगे समुद्र की तली पर, है ना, और बिलियंस ऑफ ईयर्स तक डिपॉजिट हो होकर पूरा का पूरा क्या बना लेंगे, समुद्र की तली पर एक सरफेस बना लेंगे जिसको डायएटमेशियस अर्थ कहा जाता है। और ये डायएटमेशियस अर्थ सिंस ग्रिटी है, क्योंकि इसके ऊपर सिलिका की डिपॉजिशन है, तो ये आपका दरदरा है, तो जाहिर सी बात है ये जो दरदरा है इसको आप किस लिए इस्तेमाल करोगे, पॉलिशिंग के लिए और फिल्ट्रेशन के लिए इस्तेमाल करोगे ऑफ ऑयल्स एंड सिरप। ये सारी बातें हो चुकी थी तो हमें कुछ भी नया नहीं पढ़ना पड़ा। डायनोफ्लैजिलेट की अगर आप बात करोगे तो डायनोफ्लैजिलेट जो है इनमें बहुत अलग-अलग कलर्स होते हैं, ब्राउन कलर के भी हो सकते हैं, ब्लू कलर के भी हो सकते हैं, रेड कलर के भी हो सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन देयर पिगमेंट। भाई ब्लू कलर के तब होंगे जब साइनिन पिगमेंट ज्यादा होगा, जैसे साइनोबैक्टीरिया में होता है, इसीलिए उसे ब्लू ग्रीन एल्गी बोला, सयान का मतलब यह ब्लू। सिमिलरली आपका रेड ये होंगे जब एरिथ्रिन पिगमेंट ज्यादा पाया जाएगा, आपका ब्राउन ये होंगे जब जेंथिन पिगमेंट पाया जाएगा, फ्यूकोजेंथिन। तो अलग-अलग तरीके के कलर्स के हो सकते हैं आपके डायनोफ्लैजिलेट। सेल वॉल जो है इनकी स्टिफ सेल्यूलोजिक प्लेट की बनी होगी, यानी सेल्यूलोज की बनी हुई है, जो कि बहुत ज्यादा क्या है, स्टिफ है, आपका स्ट्रांग है। एंड नाम ही है डायनोफ्लैजिलेट, तो दो फ्लैजिला जो है यहां पर पाए जाएंगे। पहला आपका लॉन्गिट्यूडिनल होगा यानी लंबा होगा, और दूसरा आपका ट्रांसवर्सली प्रेजेंट होगा। तो अगर मैं इसका स्ट्रक्चर आपको बना के दिखाऊं तो कैसा स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलेगा एक डायनोफ्लैजिलेट का। ऐसी एक ग्रूव देखने को मिलती है, यानी एक खाई जैसा स्ट्रक्चर सा देखने को मिलता है आपको बीच में, दिस इज ग्रूव। इसके ऊपर आपका इस हिसाब का स्ट्रक्चर रहेगा अपर प्लेट का, क्योंकि स्टिफ सेल्यूलोजिक प्लेट है इसमें, तो एक योद्धा की ढाल जैसा स्ट्रक्चर आपको देखने को मिलता है। इस तरीके का आपको स्ट्रक्चर देखने को मिलता है डायनोफ्लैजिलेट का। अब जाहिर सी बात है इसमें एक जो फ्लैजिला है वो तो आपका कैसे पाया जाएगा, लॉन्गिट्यूडनली, तो एक फ्लैजिला आपका ऐसे लॉन्गिट्यूडनली देखने को मिलता है जो लंबाई में निकल रहा है, this is longitudinal flagella. And second जो आपको फ्लैजिला देखने को मिलता है ये आपको इस खाई में से जाता हुआ, इस ग्रूव में से जाता हुआ आपको ट्रांसवर्स फ्लैजिला देखने को मिलता है। तो दो फ्लैजिला आपके हो गए और एकदम एक योद्धा की ढाल जैसा ये स्ट्रक्चर आपको देखने को मिला, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, डायनोफ्लैजिलेट कहते हैं। तो यहां पर ये जो स्ट्रक्चर है it is what, it is stiff cellulosic plate.
It is stiff cellulosic plate. और ये आपका जो फ्लैजेला है ये कैसा हो गया आपका, लंबा है तो आपका लॉन्गिट्यूडिनल फ्लैजेला, आपका लॉन्गिट्यूडिनल फ्लैजेला, और ये जो है ये हो गया आपका ट्रांसवर्स फ्लैजेला। ठीक है, ये आपका ओवरऑल स्ट्रक्चर हो जाता है एक डायनोफ्लैजेलेट का। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट जो आता है डायनोफ्लैजेलेट में वो है आपका रेड टाइड से रिलेटेड, जो कि गोनियोलेक्स द्वारा कॉज किया जाता है। क्या होता है यूजुअली रेड टाइड का मतलब लाल कलर की लहर, समुद्र में से जो लहर उठती है ना वो आपकी लाल कलर की दिखाई देती है। क्यों? क्योंकि जैसा मैंने बताया डायनोफ्लैजेलेट अलग-अलग कलर्स के हो सकते हैं, तो इसमें एक रेड डायनोफ्लैजेलेट होता है जिसमें एरिथ्रिन पिगमेंट की मात्रा ज्यादा होती है, तो ये लाल कलर के दिखाई देते हैं और ये रैपिडली डिवाइड करते हैं, यानी बहुत तेजी से रेप्लिकेट करते हैं। भाई हम किंगडम Protista की बात कर रहे हैं, यूनिसेलुलर organisms हैं, सिंपल organisms हैं, तो जल्दी जल्दी डिवाइड करेंगे। ये इतनी तेजी से डिवाइड करते हैं कि ऐसा लगता है कि एक लाल कलर की खून से भरी हुई लहर हमारे तरफ दौड़ करके आ रही है, क्योंकि उसके अंदर एक्चुअल में रेड डायनोफ्लैजेलेट डिवाइड कर रहा होता है। इस फेनोमेना को रेड टाइड कहते हैं। और कौन सा डायनोफ्लैजेलेट यहां पर पार्टिसिपेट कर रहा होता है? गोनियोलेक्स। और बहुत ज्यादा मात्रा में जब गोनियोलेक्स डिवाइड करता है ना, तो ये आपके टॉक्सिन्स भी सिक्रीट करता है। कुछ टॉक्सिन्स जो है इनको क्या कहा जाता है? सेक्सी टॉक्सिन्स कहा जाता है, है ना। सेक्सी टॉक्सिन्स जो है इसमें सेक्सी की स्पेलिंग है X A X I, saxitoxins. और ये सेक्सी टॉक्सिन्स बहुत ही घातक होते हैं और आसपास पाए जाने वाले जो organisms हैं उनको किल कर देते हैं। कोई फिश है या कोई और एक्वेटिक एनिमल है तो उनको ये मार देते हैं। जो भी इस टॉक्सिन के कांटेक्ट में आएगा वो आपका हेल्यूसिनेट हो जाएगा और डेथ की तरफ भी बढ़ जाएगा। तो रेड टाइड फेनोमेना जो है ये गोनियोलेक्स की वजह से होता है और एक्चुअल में इसमें क्या होता है, आपका रेड डायनोफ्लैजेलेट जो है ये एक्चुअल में डिवाइड कर रहा होता है। यूग्लिनॉइड की अगर आप बात करें तो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि इसमें सेल वॉल तो नहीं पाई जाएगी, उसकी जगह एक प्रोटीन रिच लेयर पाया जाएगा पेलिकल, और मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन होगा, यानी प्लांट और एनिमल दोनों की तरह बिहेव करेगा। तो प्रोटीन रिच लेयर जो है ये आपकी पाई जाएगी। तो cell wall is replaced by pellicle, यानी सेल वॉल तो एब्सेंट है, तो प्रोटीन की एक लेयर है पेलिकल जो कि आपका यूग्लिनॉइड को फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करेगी। यहां भी आपके दो फ्लैजेला हैं, एक छोटा एक बड़ा। तो आपका अगर आप स्ट्रक्चर बनाना चाहो तो यूग्लिना का स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखाई देता है।
कुछ इस तरीके से आपके यूग्लिना का स्ट्रक्चर आता है। यहां पर आप क्या बोल सकते हो, यहां पे रूट है, रूट मतलब जहां से आपके फ्लैजेला अराइज हो सकते हैं। तो यहां पर आपको एक लंबा फ्लैजेला देखने को मिलेगा और यहां पर आपको एक छोटा फ्लैजेला देखने को मिलेगा, ठीक है। यहां पर ये जो लेयर है ये आपकी क्या हो जाएगी, पेलिकल हो जाएगी, है ना। सेल वॉल तो प्रेजेंट है नहीं, तो ये जो फ्लेक्सिबल लेयर है ये क्या हो गई आपकी, पेलिकल हो गई। और ये जो आपके दो स्ट्रक्चर हैं ये क्या हो गए, फ्लैजेला हो गए। अब छोटा बड़ा है वो तो देखने से ही पता लग रहा है, तो ये दोनों जो स्ट्रक्चर हैं ये आपके क्या हो गए, फ्लैजेला हो गए, करेक्ट। तो आपका पेलिकल और फ्लैजेला यहां पर देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। इनमें जो पिगमेंट्स होते हैं वो आपके हायर प्लांट्स जैसे होते हैं, यानी जब ये आपका फोटोसिंथेसाइज कर रहे होंगे तो एकदम हायर प्लांट की तरह बिहेव कर रहे होंगे, इनके अंदर भी आपका क्लोरोफिल ए दिखाई दे रहा होगा। लेकिन जब इनके पास सनलाइट नहीं आ रही होगी तो ये एनिमल की तरह बिहेव करेंगे, तो ये आपका प्रिडेशन के रास्ते पर निकल पड़ेंगे, ये आपका शिकार करना ज्यादा मुनासिब समझेंगे। अब मैंने आपको यहां पर बताया S for slime mould, S for आपका सेप्रोफिटिक। तो ये यूजुअली क्या होते हैं आपके, सेप्रोफिटिक होते हैं न्यूट्रिशन में। ये आपका डेड और डिकेइंग मैटर पे ग्रो करते हैं। तो यूजुअली कोई प्लांट जब टूट जाता है, उसकी टहनियां जब टूट जाती हैं और जमीन पे गिरती हैं, तो उस मैटर पे ग्रो करना पसंद करते हैं। अब समझ लो भैया एक दोस्त है, दोस्त की है बर्थडे पार्टी, तो यहां पर जब सूटेबल कंडीशन आई, दोस्त की बर्थडे पार्टी का जब प्लान बना, तो सारे आपके जो स्लाइम मोल्ड है आसपास आ गए और इन्होंने प्लाज्मोडियम नाम का स्ट्रक्चर जो है बना लिया, जो कि आपका काफी फीट ऊंचा भी हो सकता है, बहुत बड़ा स्ट्रक्चर आपका हो सकता है प्लाज्मोडियम। काफी सारे स्लाइम मोल्ड यहां पर आकर के जुड़ गए तो एक लंबा सा स्ट्रक्चर इन्होंने बना लिया। अब अनफेवरेबल कंडीशन जब आई, जब इनको दिक्कत होने लगी, अनफेवरेबल कंडीशन जब आई, जब आंटी ने पुलिस बुला ली, तो ये प्लाज्मोडियम जो है डिफरेंशिएट हो जाएगा और क्या बना लेगा, फ्रूटिंग बॉडी। और फ्रूटिंग बॉडी की टिप्स पे आपको क्या देखने को मिलेंगे, स्पोर्स देखने को मिलेंगे, जैसा हमने बनाया था। मैंने क्या बनाया था, आपकी फ्रूटिंग बॉडी बनाई थी यहां पर, यहां पर हमने अपनी फ्रूटिंग बॉडी बनाई थी गोल मटोल सी, देखो ये गोल मटोल है, इसके ऊपर फ्रूटिंग बॉडी लिखा हुआ है और इसकी टिप्स पे हमने स्पोर बना दिए जिनके ऊपर भी कवरिंग थी, क्योंकि ये भी आपका रेजिस्टेंस प्रोवाइड करेंगे ना भाई, तो इनके ऊपर भी कवर आपका होना चाहिए। तो स्पोर बनेंगे एट द टिप. स्पोर्स के ऊपर वॉल बनानी चाहिए थी जो हमने डायग्राम में ही बना ली। तो ये एक्सट्रीमली रेजिस्टेंट होते हैं, जब भैया फेवरेबल कंडीशन आएगी तो ये स्पोर एयर के थ्रू डिस्पर्स कर दिए जाएंगे और जहां भी ये स्पोर जर्मिनेट करेंगे यहां पर आपका क्या बना लेंगे, नया स्लाइम मोल्ड बना लेंगे, germinate to form new slime mould.
ठीक है, ये आपका यहां पर हो जाएगा जो कि हमने समझा भी। Now it's time to understand protozoan. अब प्रोटोजोअन में हम लोगों को पहले से ही पता है ये प्रिमिटिव रिलेटिव ऑफ एनिमल्स हैं, तो जाहिर सी बात है सारे के सारे जो प्रोटोजोअन्स होंगे ये एनिमल जैसे ही होंगे, यानी अपना खाना स्वयं नहीं बना पाएंगे, तो ये प्रीडेटर और पैरासाइट की तरह बिहेव करेंगे। तो इन्हें प्रिमिटिव रिलेटिव ऑफ एनिमल्स कहा जाता था। और कैसे ये मूव करेंगे इस बेसिस पे इनको चार ग्रुप्स में तोड़ा गया। अमीबॉइड प्रोटोजोअन मतलब अमीबा जैसा स्ट्रक्चर होगा इनका, यानी कि आपका क्या होगा यहां पर बेसिकली सूडोपोडिया बनेंगे, फॉल्स फीट बनेंगे, क्योंकि अमीबा का एक इरेगुलर स्ट्रक्चर हमें देखने को मिलता है। तो यहां पर लोकोमोटरी ऑर्गन क्या होगा भाई, सूडोपोडिया, यानी ऐसे क्या होगा आपका इरेगुलर सा स्ट्रक्चर यहां पर हमको देखने को मिलेगा। और सिंस आपका वेल डिफाइंड न्यूक्लियस प्रेजेंट होगा, यूकैरियोटिक है ये, ऐसा आपका अमीबा का स्ट्रक्चर देखने को मिलता है। कहां कहां पाए जाएंगे? हर जगह पाए जा सकते हैं, आपका फ्रेश वाटर में भी, आपका मेराइन वाटर में भी, आपका नरम सॉइल के आसपास भी जहां थोड़ा बहुत पानी प्रेजेंट है। फूड कैसे खाएंगे भाई? यहां पर अगर कोई फूड का पार्टिकल पड़ा हुआ है तो उसके पास क्या होंगे, ये सूडोपोडिया ऐसे जाएंगे और इस फूड पार्टिकल को एंगल्फ कर लेंगे, अंदर की साइड ले आएंगे। तो सूडोपोडिया यानी फॉल्स फीट के थ्रू ही अपना खाना भी खाना प्रेफर करते हैं। मैराइन फॉर्म्स जो है इनके ऊपर सिलिका शेल्स पाई जा सकती हैं। इनमें सेल वॉल तो है नहीं क्योंकि ये आपके एनिमल लाइक है, लेकिन कई बार ये अगर मैराइन फॉर्म्स है समुद्र के आसपास पाए जाते हैं तो इन पे समुद्र के जो मिट्टी के कण होते हैं काफी बार वो जमा हो जाते हैं और सिलिका का एक शेल जो है इनके ऊपर बन जाता है। एग्जाम्पल क्या है भाई, अमीबॉइड है तो नाम में ही आ रहा है अमीबा, और एंटमीबा नाम में ही आ रहा है अमीबा, है ना। एंटमीबा हिस्टोलिटिका जो है ये बीमारी भी कॉज करता है, तो ये आपका पैरासिटिक है, ठीक है। तो अमीबॉइड के दोनों के अंदर ही नाम में अमीबा आ रहा है, तो याद करने की जरूरत ही नहीं है, अमीबा और एंटमीबा इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोअन की अगर आप बात करें तो चलेगा किससे भाई, नाम ही है फ्लैजिलेटेड तो फ्लैजेला से चलेगा। ये आपके फ्री लिविंग भी हो सकते हैं, यानी किसी पर बीमारी कॉज किए बिना भी रह सकते हैं, और कुछ जो है आपके पैरासिटिक हो सकते हैं, यानी बीमारी कॉज भी कर सकते हैं। जैसे ट्रिपेनोसोमा गैम्बियंसी जो है ये आपका स्लीपिंग सिकनेस कॉज करता है, स्लीपिंग सिकनेस कॉज करता है, है ना। और स्लीपिंग सिकनेस कॉज कर रहा है, ये बात यहां पर भी आ चुकी है, जो कि ट्रिपेनोसोमा कॉज करता है, ठीक है। लेशमेनिया और जियार्डिया इंटेस्टाइनलिस भी जो है ये इसके एग्जाम्पल हो जाएंगे। लेशमेनिया की स्पीसीज का क्या नाम है, डोनोवेनी, ठीक है। तो इसका पूरा नाम क्या है, लेशमेनिया डोनोवेनी। और जियार्डिया का पूरा नाम क्या है, जियार्डिया इंटेस्टाइनलिस। इंटेस्टाइनल डिजीज ये कॉज करता है, यानी ये भी आपका क्या है, पैरासिटिक है, ठीक है। तो यहां पर आपका मेन जो है वो है ट्रिपेनोसोमा, जो कि स्लीपिंग सिकनेस कॉज करता है, और नाम ही है फ्लैजिलेटेड, तो भाई ये आपका क्या होंगे, फ्लैजिला के थ्रू मूव करने की कोशिश करेंगे। जो आपके अमीबॉइड थे वो आपके पानी में पाए जा रहे थे, प्लस मॉइस्ट सॉइल में पाए जा रहे थे। ये जो है ये आपके यूजुअली एक्वेटिक होते हैं, है ना, और आपके यू नो फ्रीली भी पाए जा सकते हैं, यानी हो सकता है किसी ऑर्गेनिज्म के साथ एसोसिएटेड ना हो, अकेले भी अपना जीवन व्यतीत कर सकते हैं। सिलिएटेड प्रोटोजोअन जिसमें क्या होगा, आपका सिलिया प्रेजेंट होगा और फ्लैजेला का साइज काफी बड़ा होता है, तो एक फ्लैजेला भी मूवमेंट कराने के लिए काफी होता है, लेकिन सिलिया का साइज बहुत कम है। अब आप अपने पैरों से चल सकते हो तो आपके पैर फ्लैजेला जैसे हैं कि आपके दो पैर हैं और उनसे आप आराम से चल सकते हो, लेकिन आपके बाल सिलिया जैसे हैं, राइट, इनफैक्ट उससे भी छोटे हैं, तो आप बालों से तो नहीं चल सकते ना। आप सोच रहे हो कि यार मुंडी के बल उल्टे लेट जाओगे और बालों से ऐसे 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 चलने लग जाओगे, this is not possible, right. तो इसी तरीके से आपके जो सिलिया है इनमें आपको चलाने की हिम्मत नहीं होती। अब आपकी बॉडी तो काफी बड़ी हो गई, अगर आप एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म की बात करते हैं तो उसके अंदर अगर हजारों सिलिया प्रेजेंट है तो जब साथ में कोऑर्डिनेट करते हैं ना, तब जाके इतनी फोर्स मिलती है कि आप सराउंडिंग फ्लूइड को या तो हिला दो या फिर आप मेन बॉडी को हिला दो। जैसे अगर मैं एक पैरामीशियम हूं और मेरे अंदर हजारों सिलिया मौजूद है, तो मैं इस तरीके से जब सिलियाज को बीट करूंगा तो आसपास का पानी पीछे जाएगा, तो मैं ऑटोमेटिकली आगे जाऊंगा। और इसी तरीके से सारे एक्वेटिक ऑर्गेनिजम्स मूव करते हैं सिलिया की हेल्प से, ठीक है। तो एक गलट नाम की कैविटी भी होती है जिससे फूड और वाटर अंदर लिया जाता है पैरामीशियम में, मैं आपको बना करके दिखाऊंगा। तो ये आपके क्या होते हैं, एक्वेटिक होते हैं, फ्री लिविंग भी हो सकते हैं, पैरासिटिक भी हो सकते हैं, कमेंसल भी हो सकते हैं, यानी किसी के साथ एसोसिएटेड भी हो सकते हैं। फूड कैप्चरिंग कैसे करनी है, गलट से ही आपका क्या आएगा, खाना पानी अंदर आएगा और उसके बाद फूड वैक्यूल में आपका डाइजेशन हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल पैरामीशियम। अब पैरामीशियम कैसा ऑर्गेनिज्म है, स्लिपर लाइक ऑर्गेनिज्म है, चप्पल जैसी इसकी शक्ल होती है। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, एक पैरामीशियम का आकार बना लेते हैं। कुछ इस हिसाब का आपको पैरामीशियम जो है देखने को मिलेगा। अब ये जो पैरामीशियम है इसके ऊपर हम लोग क्या कह रहे हैं कि भाई थाउजेंड्स ऑफ सिलिया जो है आपके प्रेजेंट है। अब थाउजेंड तो हम लोग बनाने नहीं बैठेंगे, इतना टाइम नहीं है, लेकिन सौ के आसपास तो हम लोग कोशिश करेंगे, पचास सौ के आसपास तो हम लोग बना ही लें, बिकॉज इस पूरे पैरामीशियम को हमको क्या करना है, अच्छे तरीके से कवर करना है। तो यह आपका पैरामीशियम है जिसके चारों ओर आपको खूब सारे सिलिया दिखाई दे रहे हैं। जब ये सिलिया बीट करेंगे तो आपका पैरामीशियम बाकायदा मूव भी कर पाएगा। एंड अगर आप देखोगे यहां पर तो दो न्यूक्लियस भी आपको देखने को मिलेंगे, एक आपका माइक्रो न्यूक्लियस होता है पैरामीशियम के अंदर, एक आपका मैक्रो न्यूक्लियस होता है। तो दो न्यूक्लियस जो है आपको यहां पर देखने को मिलते हैं इन पैरामीशियम, ठीक है। अब अगर आप देखोगे तो यहां पर आपको एक कैविटी देखने को मिलती है which is called as gullet, है ना। एक कैविटी देखने को मिलती है जिसको क्या कहते हैं, गलेट कहते हैं। अब यहां से क्या होता है, जब ये बाहर के सीलिया बीट करते हैं ना, तो आपका खाना पानी जो है ये आपका अंदर की साइड लेकर आते हैं। अब आपका ये पैरामीशियम जो है पानी में रह रहा है, तो इसके आसपास आपकी पानी की तो कोई कमी नहीं है, लेकिन क्या होगा यहाँ पर पानी के साथ साथ आपका खाने का मटेरियल जो है वो भी आपका पैरामीशियम तक पहुंचा दिया जाता है। So this is the main thing about gullet. तो ये जो कैविटी है इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, गलेट कह रहे हैं, ठीक है। ये अगर आप देखोगे दोस्त तो इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, सिलिया कह रहे हैं। ये अगर आप देखोगे तो इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, माइक्रो न्यूक्लियस कह रहे हैं, माइक्रो न्यूक्लियस कह रहे हैं। और ये जो है आपका, इसे हम क्या कह रहे हैं, मैक्रो न्यूक्लियस कह रहे हैं, मैक्रो न्यूक्लियस कह रहे हैं। This is your paramecium. तो ये काम है आपका गलेट का कि यहां पर आपका जो फूड है, फूड विद वाटर, ये आपका पैरामीशियम तक पहुंचा दिया जाएगा by the beating of cilia. तो फूड विद वाटर यहां पर पहुंचा दिया जाता है और बढ़िया तरीके से जो है पैरामीशियम उस खाने को यूटिलाइज कर लेता है। This is something we shall understand about paramecium. तो काफी सारे सिलिया हैं, इसीलिए क्या है, सिलिएटेड प्रोटोजोवन है। अगर आप स्पोरोजोवन की बात करें तो इनमें लोकोमोशन एब्सेंट होती है, है ना। सिलिया वाले सिलिया से चल रहे थे, फ्लैजिला वाले फ्लैजिला से चल रहे थे, अमीबॉइड जो थे वो आपका थोड़ा मूव कर रहे थे with the help of false feet या सूडोपोडिया, लेकिन यहां पर आपका लोकोमोटरी ऑर्गन एब्सेंट है। लेकिन ये ज्यादातर क्या होते हैं, पैरासाइट होते हैं, ये आपकी बॉडी को हार्म करते हैं। जैसे प्लाज्मोडियम, ये आपका क्या कॉज करता है, आपका मलेरिया कॉज करता है। सबसे खतरनाक डिजीज जो है वो ये कॉज करता है, मलेरिया कॉज करता है। तो they are mostly parasitic in nature and very very harmful in their approach, ठीक है। तो मोस्ट नोटोरियस जो स्पोरोजोवन है, नोटोरियस मतलब बहुत ज्यादा दिक्कत कॉज करने वाला, ये क्या है आपका प्लाज्मोडियम है, जिसे मलेरियल पैरासाइट कहा जाता है। तो ये आपका क्या कॉज करता है, मलेरिया कॉज करता है, जो कि बहुत ही ज्यादा हार्मफुल डिजीज है, बहुत ही ज्यादा खतरनाक डिजीज है, ठीक है। Now it's time to understand the next kingdom, that is fungi. तो अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा, एक बार थोड़ा सा हम लोग उस चीज को रिकैपिचुलेट करके देखते हैं। अभी तक हम लोगों ने पढ़ा कि सबसे अर्लीस्ट जो classification थी वो थी on the basis of uses. Then हम लोगों ने अगली जो classification देखी एरिस्टोटल साहब द्वारा दी गई, उसमें उन्होंने सिंपल मॉर्फोलॉजिकल कैरेक्टर्स के बेसिस पे प्लांट्स को हर्ब, श्रब्स और ट्रीज में डिवाइड किया और आपका जो एनिमल्स थे उनको इनाइमा अनाइमा में डिवाइड किया। Then I two kingdom system of classification given by Carolus Linnaeus, जिन्होंने प्लांटे और एनिमेलिया में ऑर्गेनिजम्स को रखा on the basis of presence और एब्सेंस ऑफ सेल वॉल।
फिर थ्री किंगडम सिस्टम आई जहां पर हेकेल साहब ने आपको Protista किंगडम से इंट्रोड्यूस कराया। देन आपका four kingdom system of classification आई जहां पर कोपलैंड साहब ने आपको Monera किंगडम से इंट्रोड्यूस कराया। एंड देन आपकी five kingdom system of classification I R H Whittaker साहब ने 1969 में दी, जिसमें आपको किंगडम फंगस के बारे में सबसे पहली बार पता लगा। एंड देन हम लोगों ने इन किंगडम्स के बारे में पढ़ना स्टार्ट कर दिया। पहले Monera के बारे में हमने पढ़ा, आर्की बैक्टीरिया, यू बैक्टीरिया के डिस्कशन करी। देन Protista के बारे में हमने पढ़ा, जहां पर हमने आपके chrysophytes, dinoflagellates, euglenoids, slime moulds and protozoan के बारे में डिस्कशन करी। प्रोटोजोवन में भी हमने अमीबॉइड, फ्लैजिलेटेड, सिलिएटेड और स्पोरोजोवंस की डिस्कशन करी। Now it's time to understand fungus. Kingdom fungi में आपको चार क्लासेस के बारे में पढ़ना है। सबसे पहले फाइकोमाइसिटीज, देन आपका एस्कोमाइसिटीज, देन आपका बेसिडियोमाइसिटीज, देन आपका ड्यूटेरोमाइसिटीज। सबसे पहले अगर आप देखें तो ये जो फंगस है इनकी बेसिक प्रॉपर्टीज क्या होती हैं? क्या फंगस में काइटिन की सेल वॉल होगी? यस। क्या फंगस आपके यूकैरियोटिक होंगे? यस। क्या फंगस आपके मल्टीसेल्युलर होंगे? यस, लेकिन एक एक्सेप्शन है ईस्ट, जिसको हम सैकरोमाइसिस कहते हैं। जब यह सैकरोमाइसिस आपके लिए ब्रेड बना रहा होता है तो हम इसे बेकर्स ईस्ट कहते हैं, और जब ये आपके लिए शराब बना रहा होता है तो हम इसे ब्रीवर्स ईस्ट कहते हैं। यानी डिपेंडिंग अपॉन कि हम इसको किस इंडस्ट्री में इस्तेमाल कर रहे हैं, इसका नाम बेकर्स ईस्ट हो सकता है if it is getting utilised in bakery, और इसका नाम ब्रीवर्स ईस्ट हो सकता है if it is utilised in brewing industry या बेवरेजेस इंडस्ट्री, है ना। बेवरेजेस अगर ये बना रहा है तो इसका नाम ब्रीवर्स ईस्ट हो जाएगा। तो ये आपको खाने पीने दोनों की चीजें प्रदान कर सकता है। देन अगर आप देखें तो यहां पर जो स्ट्रक्चर होगा फंगस का यूजुअली फिलामेंटस होता है, क्योंकि फ्रेगमेंटेशन से रिप्रोड्यूस करते हैं। यानी फिलामेंटस स्ट्रक्चर मतलब इनके छोटे छोटे पार्ट्स होंगे जो आपस में जुड़े हुए होंगे। उन पार्ट्स को अगर आप अलग कर दो तो भी वो नया फंगस तैयार कर सकते हैं। तो छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स इनके अंदर होते हैं इस तरीके के। तो एक फंगस इस हिसाब के काफी सारे हेयर से मिलकर बना होता है। ये जो आपका हेयर है इसको हम लोग क्या कहते हैं, हाइफा, ठीक है। और काफी सारे हाइफा जब मिल जाते हैं, जब इनका नेटवर्क बन जाता है, जब ये आपस में कनेक्ट हो जाते हैं, तो इनको क्या बोला जाता है, इनको बोला जाता है माइसीलियम। इनको बोला जाता है माइसीलियम, ठीक है। अब ये जो माइसीलियम है इसका सरफेस एरिया तो काफी ज्यादा है, तो इसीलिए जो फंगस है यूजुअली बहुत अच्छे तरीके से चीजों को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, क्योंकि इनका हाई सरफेस एरिया है for the purpose of absorption. तो वो चीज भी हमको यहां पर स्पेसिफिकली देखने को मिलती है कि हाइफे से कैसे माइसीलियम बनता है और कैसे चीजें आपकी बढ़िया तरीके से ऑर्गेनाइज हो पाती हैं। ऑलराइट, तो यहां पर अगर आप देखोगे तो विद एक्सेप्शन ऑफ ईस्ट, आपका ईस्ट है ये एक्सेप्शन है क्योंकि ये आपका यूनिसेलुलर है, अदर देन दैट सारे के सारे क्या होंगे, आपके फंगस फिलामेंटस होंगे। फिलामेंटस होंगे तो कैसे रिप्रोड्यूस कर पाएंगे? They can reproduce via fragmentation. भाई इनके छोटे छोटे अगर फ्रेगमेंट हो पाएंगे तो जाहिर सी बात है ये फ्रेगमेंटेशन से क्या कर पाएंगे, डिवाइड भी तो कर पाएंगे ना। तो इनकी बॉडी जो है ये लंबे, लॉन्ग, स्लेंडर, पतले थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर से बनती है, जिनको क्या कहा जाता है, हाइफे। तो ये पतले लंबे जो स्ट्रक्चर हैं they are called as hyphae. लंबे हैं, लॉन्ग है, स्लेंडर है, पतले हैं और धागे जैसे हैं, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर। तीनों प्रॉपर्टी यहां पर समझ में आ रही है। और इनका जब नेटवर्क तैयार होता है तो इसको क्या कहते हैं, माइसीलियम कहते हैं। अब जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है ना फंगस का, तो आपके ये जो हाइफे हैं ये पास पास आ जाते हैं। अब आपका समझ लीजिए कोई बढ़िया सा आपका हैप्लॉइड हाइफे है, यहां पर भी आपका हैप्लॉइड हाइफे है, and they should be compatible, या माइसीलियम कह लो कि दो माइसीलियम है, they should be compatible. Compatible मतलब अब आप चाहोगे कि आपका बच्चा भोंदू हो या आप चाहोगे कि आपका बच्चा बहुत ही ज्यादा एडवांस्ड हो। हम हमेशा चाहते हैं कि हमारी जो आने वाली जनरेशन है वो हमसे बेहतर हो। वो तब हो पाएगा जब आप उसमें कुछ वेरिएशंस जो है इंपार्ट कराने की कोशिश करोगे। यानी समझ लीजिए आपका असेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रही है धड़ाधड़, आपका एक जैसे ही कैरेक्टर्स आने वाली जनरेशन में जा रहे हैं तो उसके एडवांस होने के चांसेस तो बिल्कुल ही निल हो जाएंगे। लेकिन अगर आप सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कराते हो और एक ऐसे इंडिविजुअल से सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कराते हो जिसमें एडवांस प्रॉपर्टीज हैं, जिसमें डिफरेंट प्रॉपर्टीज हैं, तो जो बच्चा है वो ज्यादा एडवांस होगा। तो rather than looking forward to similar kind of characters, हर ऑर्गेनिज्म, हर सेक्सुअली रिप्रोड्यूसिंग ऑर्गेनिज्म ये चाहता है कि उसको थोड़े डिफरेंट कैरेक्टर्स मिले। तो कंपैटिबल हाइफे या कंपैटिबल माइसीलियम का क्या मतलब है कि दो जो हाइफे पास पास आ रहे हैं फ्यूजन करने के लिए, वो आपके थोड़े से डिफरेंट हो। तो इनको हम लोग प्लस माइनस करके लिखते हैं। एक हाइफा को अगर हम प्लस लिख रहे हैं, दूसरे को माइनस लिखेंगे बताने के लिए कि हाँ ये कंपैटिबल है, इनमें कुछ तो डिफरेंसेस हैं, ठीक है। तो जब ये पास पास आते हैं तो आपका क्या होगा दोस्त, ये फ्यूज करने की कोशिश करेंगे। जैसे समझ लीजिए ये आपका स्ट्रक्चर है आपका एक हाइफे का, और यहां पर इसका है न्यूक्लियस है, यहां पर एक स्ट्रक्चर है हाइफा का और ये आपका क्या है, न्यूक्लियस है। तो जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है तो ये दोनों जब फ्यूज करेंगे तो क्या सबसे पहले इनका प्रोटोप्लाज्म फ्यूज करेगा? यस, इनका सेल जो है सबसे पहले फ्यूज कर जाएगा और न्यूक्लियस जो है पहले अलग अलग पड़े रहेंगे। इसे हम क्या कहते हैं, डाइकैरियोटिक स्टेज, क्योंकि इसमें क्या है आपके दो न्यूक्लियस हैं, ठीक है। इसे हम क्या कहते हैं, डाइकैरियोटिक स्टेज। डाइकैरियोटिक, डाई मतलब दो, कैरियोटिक मतलब या कैरियन मतलब न्यूक्लियस। तो इसमें दो न्यूक्लियस पाए जा रहे हैं, एन प्लस एन कंडीशन आपको यहां पर देखने को मिल रही है। आगे अगर आप देखोगे।
आगे अगर आप देखोगे तो आपको क्या देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिलेगा कि ये न्यूक्लियस जो है ये भी फ्यूज हो गए और आपका क्या बन चुका है, एक ही न्यूक्लियस बन चुका है जो कि कैसा है, डिप्लॉइड। तो यहां पर क्या थी, n प्लस एन कंडीशन थी, यहां पे टू एन कंडीशन हो गई। तो यहां पर जो कंडीशन हुई ये क्या हो गई आपकी, डिप्लॉइड हो गई। ठीक, तो जब आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो रहा होता है फंगस का, तो सबसे पहला जो प्रोसेस है वो क्या है आपका, वो है आपका प्लाज्मोगैमी, यानी आपका प्रोटोप्लाज्म का फ्यूजन। तो प्रोटोप्लाज्म फ्यूज हो गया। यहां पे अगर आप देखें तो आपका प्रोटोप्लाज्म ऐसा था कुछ, ये आपका प्रोटोप्लाज्म था, ये आपका प्रोटोप्लाज्म था, क्या ये दोनों फ्यूज हो गए हैं? यस, ये दोनों फ्यूज हो गए। देन आपके न्यूक्लियस अलग-अलग पड़े हुए हैं, भाई इनको भी फ्यूज कराना पड़ेगा क्या? बिल्कुल फ्यूज कराना पड़ेगा। देन आपका न्यूक्लियस फ्यूज होगा, यानी आपका क्या होगा, कैरियोगैमी होगी, न्यूक्लियस फ्यूज हो जाएंगे। तो कुछ ऐसे फंगस हैं जिनमें ये जो स्टेज है ना, जिनमें ये जो डाइकैरियोटिक स्टेज है ये बहुत ही ज्यादा प्रोलॉन्ग्ड होती है, यानी काफी टाइम तक दोनों न्यूक्लियस दूर दूर पड़े रहते हैं, पास आकर के कैरियोगैमी नहीं करते, डिप्लॉयड न्यूक्लियस नहीं बनाते। ये जो स्टेज है ये काफी लंबी होती है in ascomycetes and basidiomycetes, asco and basidiomycetes में ये स्टेज जो है काफी लंबी होती है, डाइकैरियोटिक स्टेज। तो आपको एक पॉइंट एस्को और बेसिडियोमाइसिटीज का पहले ही पता लग गया। ठीक है, dikaryophase of fungus in ascomycetes and basidiomycetes, एक इंटरवेनिंग डाइकैरियोटिक स्टेज जो है जहां दो हैप्लॉइड न्यूक्लियस प्रेजेंट हैं साथ साथ, इस कंडीशन को हम लोग डाइकैरियन कंडीशन कहते हैं, इस फेज को हम लोग डाइकैरियोफेज कहते हैं। ये काफी प्रचंड होता है आपका एस्कोमाइसिटीज और बेसिडियोमाइसिटीज के अंदर। ठीक है, बाकी फंगस में फटाफट से न्यूक्लियस जो है वो फ्यूज कर जाता है और एक डिप्लॉइड न्यूक्लियस तैयार कर लेता है। ठीक है, अब ये जो हाइफे हैं ये भी आपके अलग-अलग तरीके के हो सकते हैं, तो इसको भी हमें बहुत गौर से समझना है। ये जो हाइफे हैं they can also be of different types. जैसे कि एक हाइफे है जो ऐसा दिखाई दे रहा है और इसमें आपका एक ही कंपार्टमेंट में काफी सारे न्यूक्लियस हमको देखने को मिल रहे हैं। तो ऐसे कंडीशन को हम लोग क्या कहते हैं, एसेप्टेट, क्योंकि बीच में कोई सेप्टा नहीं है, कोई वॉल नहीं है, तो aseptate and coenocytic condition, coenocytic condition, aseptate और सीनोसिटिक कंडीशन यहां पर आपको देखने को मिल रही है। और यहां पर कुछ आपके ऐसे हाइफे होते हैं जिनमें आपका सेप्टा यानी क्रॉस वॉल आपको देखने को मिलेगी, तो एक कंपार्टमेंट में बाय डिफॉल्ट आपका एक ही न्यूक्लियस आ पाएगा। तो इसको आप लोग क्या कहते हो, इसको आप लोग कहते हो भाई सेप्टेट, क्योंकि सेप्टा प्रेजेंट है, एंड एसिनोसिटिक। भाई अब सीनोसिटिक कंडीशन यहां पर नहीं रही है, एंड एसिनोसिटिक कंडीशन। ठीक है दोस्त, ये आपको यहां पर देखने को मिला। और इसी तरीके से जो सेप्टा है ये जब प्रेजेंट हो या एब्सेंट हो तो आपका ब्रांच भी हो सकता है आपका हाइफे। तो आपका इस तरीके से जो हाइफे है ये आपका ब्रांच भी कई बार देखने को मिल सकता है। ठीक है, तो इसे हम ब्रांच्ड हाइफा बोलते हैं। इसे हम क्या बोलते हैं भैया? ब्रांच्ड हाइफा, ब्रांच्ड हाइफा बोलते हैं। ठीक है, तो अलग अलग प्रकार के फंगसेस के अंदर अलग अलग टाइप ऑफ हाइफा हमें देखने को मिलता है। अगर आप देखो तो माइसीलियम जो है ये आपकी कैसी होगी? ये आपकी फाइकोमाइसिटीज में होगी एसेप्टेट एंड सीनोसिटिक, यानी सिर्फ यहीं पर आपका क्या होगा, मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन देखने को मिलेगी। बाकी हर जगह पर याद करने की जरूरत ही नहीं है, ब्रांच एंड सेप्टेट है, ब्रांच एंड सेप्टेट है, यानी इस प्रकार की है। और आपका सेप्टा बने हुए हैं, यानी आपका क्या हो रहा है, आपका बढ़िया तरीके से क्या देखने को मिल रहा है आपको, एक कंपार्टमेंट में एक ही न्यूक्लियस है, ये देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो सिर्फ आपका सबसे पहले वाला जो है फाइकोमाइसिटीज, यहां पे आपका क्या है, सीनोसिटिक हाइफे है। बाकी हर जगह पे ब्रांच्ड और सेप्टेट यानी एसिनोसिटिक हाइफे है, मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन आपको नहीं देखने को मिलेगी। अगर आप देखें मिलते कहां पर हैं, तो यूजुअली हर फंगस आपको कहां देखने को मिलता है, आपका वार्म एंड ह्यूमिड कंडीशन में। वार्म एंड मॉइस्ट कह लो, वार्म एंड ह्यूमिड कह लो, एक ही बात है। आप इसीलिए अपने खाने को फ्रिज में रखते हो कि उस पर फंगस अटैक ना कर पाए, क्योंकि फंगस किस कंडीशन में अटैक करता है, आपका वार्म और ह्यूमिड कंडीशन में, यानी गर्म कंडीशन चाहिए उसको, लेकिन फ्रिज में तो ठंडक है तो वहां वो अटैक नहीं कर पाएगा। सिमिलरली जो फंगल डिजीजेज होती हैं जैसे दाद, खाज, खुजली, वो आपको किस जगह पर होती है, आपकी उंगलियों के बीच में, आपकी गर्दन जहां पर टच हो रही होती है उस बीच में। क्यों? क्योंकि दो स्किन जब साथ में टकराती हैं तो फ्रिक्शन से गर्मी आपकी वहां पर बढ़ती है, यानी वार्म, और पसीना आता है उस जगह पर, चिपचिपाहट रहती है, तो ह्यूमिड, इसीलिए इन जगहों पर आपको देखने को मिलते हैं फंगस। तो सिमिलरली इनको आसपास थोड़ा बहुत आपकी ह्यूमिडिटी या मॉइस्चर चाहिए, थोड़ा बहुत पानी चाहिए, और आपका ये नॉर्मली भी ग्रो कर सकते हैं। तो अलग अलग कंडीशंस हैं। जैसे आपका फाइकोमाइसिटीज है तो एक्वेटिक हैबिटेट में भी रह सकते हैं, है ना, जैसे डिकेइंग वुड है कोई, क्योंकि डेड एंड डिकेइंग मैटर पर भी ग्रो करते हैं, सेप्रोफिटिक या पैरासिटिक होंगे तो आपका डेड वुड पे भी ग्रो कर सकते हैं, है ना, मॉइस्ट या डैम्प प्लेसेस पर भी ग्रो कर सकते हैं जहां पर थोड़ा बहुत पानी हो, और ऑब्लिगेट पैरासाइट की तरह भी ग्रो कर सकते हैं, यानी बीमारियां भी कॉज कर सकते हैं ऑन प्लांट्स, है ना, क्योंकि या तो सेप्रोफिटिक होंगे या पैरासिटिक होंगे। सेप्रोफिटिक होंगे तो डेड और डिकेइंग वुड पे, डेड और डिकेइंग मैटर पे ग्रो करेंगे, एनिमल्स पे ग्रो करेंगे, और अगर पैरासिटिक है तो पैरासाइट की तरह किसी प्लांट या एनिमल की बॉडी पे ग्रो करेंगे।
एस्कोमाइसिटीज जो है इसे सैक Fungi कहा जाता है। तो ए एस सी, इसको उल्टा लिख दो आपका, थोड़ा रीअरेंज करके एस ए सी बन जाएगा, और एस ए सी से ही हमें पता लगता है कि भाई सैकरोमाइसिस की भी स्पेलिंग एस ए सी से ही स्टार्ट होती है, यानी आपका जो ईस्ट है वो भी इसी के अंदर आता है। तो आपका जो अलग से एग्जाम्पल है यूनिसेलुलर आपके फंगस का, वो किसमें आएगा, एस्कोमाइसिटीज में, क्योंकि इसे सैक Fungi कहा जाता है। ठीक है, तो एक कॉप्रोफिलस भी होते हैं, यानी गोबर पे भी ग्रो कर सकते हैं। तो इससे आप क्या याद करेंगे, एक सैक है जिसमें गोबर भरा हुआ है, यानी उपले भरे हुए हैं गोबर के। तो गांव में क्या होते हैं, काफी सारी आपके ऐसे रिचुअल्स होते हैं जहां पर गोबर के उपले जो है, कंडे जो है, उनको जलाया जाता है। ठीक है, तो उसके लिए समझ लो कि आपके घर में कोई गाय भैंस है, आपके पास गोबर के उपले हैं, आप सैक में भर के किसी को दे रहे हो, ठीक है, यूटिलाइज करने के लिए। सो अल्टीमेटली क्या हुआ, यहां पर आप एक सैक इमेजिन करोगे जिसके अंदर आपके गोबर के उपले भरे हुए हैं, यानी सैक Fungi जो है वो कॉप्रोफिलस होता है, गोबर पे भी ग्रो कर सकते हैं। अगर आप बेसिडियोमाइसिटीज की बात करें तो ये आपके यूजुअली इसका एक सिंपल एग्जांपल देता हूं आपको, मशरूम। अब आप सोच लो भाई मशरूम आपने कहां कहां ग्रो होते हुए देखा है, वही आपको सारे सवालों के जवाब दे देगा। भाई मशरूम आपने जमीन पर भी ग्रो होते हुए देखा है, फ्रेगमेंटेशन से छोटे छोटे टुकड़े करके आप खेतों में डालोगे तो वहां पर भी ग्रो हो जाएगा, मशरूम कल्चर के दौरान भी आपका ग्रो कर सकते हो। प्लस आप इसको किसी पेड़ के ऊपर भी टंगा हुआ देखोगे, अलग अलग प्रकार के मशरूम्स को किसी पेड़ के तने पर ग्रो कर गए, किसी लकड़ी के फट्टे पर ग्रो कर गए, जहां भी थोड़ा बहुत पानी है, इसी तरीके से ग्रो करते हैं। तो ये सॉइल में भी ग्रो कर सकते हैं, जैसा हम लोगों ने फ्रेगमेंटेशन से कराया। भाई लकड़ी के फट्टे पर भी ग्रो कर सकते हैं, पेड़ के तने पर भी ग्रो कर सकते हैं, है ना, और लिविंग प्लांट बॉडी पर भी ग्रो कर सकते हैं एज अ पैरासाइट, क्योंकि फंगस है तो पैरासिटिक तो बिहेवियर शो करेगा ही। नाम है ड्यूटेरोमाइसिटीज, तो ड्यूटेरोमाइसिटीज के दो अल्फाबेट ले लो स्टार्टिंग के, ज्यादातर डीकंपोजर होते हैं, यानी डेड एंड डिकेइंग मैटर पे ग्रो करते हैं। ठीक है, और इन्हें इनपरफेक्ट फंगस कहा जाता है क्योंकि इनमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो है ये एब्सेंट होते हैं, sexual phases are absent, sexual reproduction is absent. तो इसमें सिर्फ और सिर्फ असेक्सुअल स्पोर से आपका रिप्रोडक्शन होता है, वो भी किससे, कोनिडिया से। तो सिर्फ और सिर्फ कोनिडिया से रिप्रोडक्शन होता है आपका किसके अंदर, इम्परफेक्ट फंगस के अंदर। अगर आप देखोगे रिप्रोडक्शन बाकियों के अंदर तो असेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है आपका सबसे कॉमन जो है जूस्पोर से या एप्लेनोस्पोर से, जो कि नॉन मोटाइल होते हैं। एंड एप्लेनोस्पोर ए से स्टार्ट हो रहे हैं तो ये एंडोजिनसली प्रोड्यूस होंगे, अंदर प्रोड्यूस होंगे, है ना। ये आपका स्पोरेंजियम है तो इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे एप्लेनोस्पोर्स। सिमिलरली ए से स्टार्ट हो रहा है सेक्सुअल स्पोर एस्कोस्पोर, तो ये भी एंडोजिनसली प्रोड्यूस होंगे। लेकिन अगर आप देखोगे ए के अलावा स्टार्ट होने वाले स्पोर्स को, जैसे आपका बेसिडियोस्पोर्स, तो आप यहां पर देखोगे तो आपको बेसिडियोस्पोर देखने को मिलते हैं, जो आपके कैसे होंगे, एक्सोजिनसली प्रोड्यूस होंगे। ये ट्रिक मैंने अपने लिए बनाई थी, आई होप आपको भी हेल्प करेगी कि एप्लेनोस्पोर हैं और जो एस्कोस्पोर है ये एंडोजिनसली यानी स्पोरेंजिया, स्पोरेंजिया मतलब ऐसा थैला जिसके अंदर स्पोर कंटेन किए जाते हैं, उसके अंदर बनेंगे या ये आपके बाहर की साइड टिप्स पे बनेंगे, जैसे कि आपका हमने स्लाइम मोल्ड के अंदर भी बनाए थे, वो आपके एक्सोस्पोर्स कहलाते हैं। ठीक है, जैसे कोनिडिया है तो ये सी से स्टार्ट हो रहा है तो ये भी आपका एक्सोस्पोर है। तो इस प्रकार के आपके structures होते हैं जिन्हें कोनिडियोफोर कहा जाता है। इसके ऊपर एक्सोजिनसली क्या आते हैं, आपके छोटे छोटे कोनिडिया आ जाते हैं, एक्सोजिनसली आ जाते हैं। ठीक है, यहां पर अगर आप देखोगे बेसिडियोमाइसिटीज में तो सेक्स ऑर्गन जो है ये एब्सेंट है, पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जरूर होगी। सेक्स ऑर्गन एब्सेंट है पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कैसे होगी, जो आपके कुछ वेजिटेटिव सेल्स हैं ये पास पास आकर के अपना फ्यूजन करवा लेंगे इस हिसाब से। ठीक है, तो आपके कंपैटिबल हाइफे पास पास आएंगे और फ्यूजन करा लेंगे, तो सेक्स ऑर्गन्स की यहां पे जरूरत नहीं है, लेकिन वेजिटेटिव सेल्स जो है ये आसपास आकर के क्या करा लेंगे, आपका सेक्सुअल रिप्रोडक्शन करा लेंगे। एंड यहां पर अगर आप देखें इम्परफेक्टस के अंदर यानी ड्यूटेरोमाइसिटीज के अंदर तो सेक्सुअल स्टेजेस और सेक्सुअल ऑर्गन्स आपके एब्सेंट है, सिर्फ कोनिडिया से आपका क्या होगा, रिप्रोडक्शन होगा। अगर आप बात करते हैं एग्जाम्पल्स की, तो एग्जाम्पल्स के लिए कुछ ट्रिक हैं जो आपको याद करनी होंगी, जैसे रैंप। रैंप जो है इसमें पी क्या है, पी है आपका फाइकोमाइसिटीज, आर क्या है आपका राइजोपस जो कि ब्रेड मोल्ड है जो कि आपकी ब्रेड पर लग जाता है, एम क्या है आपका म्यूकर, और ए क्या है एल्ब्यूगो जो कि मस्टर्ड में बीमारी कॉज करता है, ये मस्टर्ड के ऊपर अटैक करता है, मस्टर्ड की फसल को बर्बाद करता है। ठीक है, तो रैंप से आपको याद हो गया राइजोपस, एल्ब्यूगो और म्यूकर। यहां पर अगर आप देखेंगे तो आपको याद करना है नासा। ठीक है, हालांकि नासा की स्पेलिंग वो नहीं है जो हम यूजुअली लिखते हैं, यहां पर हम लिखेंगे NACA। ए का मतलब है एस्कोमाइसिटीज और बचे हुए NAC का मतलब क्या है आपका न्यूरोस्पोरा, जो कि यहां पर गिवन नहीं है, इसको हम लोग ऐड कर देते हैं। Okay, Neurospora, Aspergillus and Claviceps. ठीक है, तो यहां पर क्या हो जाएगा आपका न्यूरोस्पोरा हो जाएगा, जो कि बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता है जेनेटिक्स वगैरह के एक्सपेरिमेंट में, खूब इस्तेमाल किया जाता है जेनेटिक एंड बायोकेमिकल एक्सपेरिमेंट्स में। एस्परजिलस जो है ये हो जाएगा आपका, एंड क्लेविसेप हो जाएगा जो एलएसडी बनाता है, है ना, लाइसर्जिक एसिड बनाता है। तो ये तीनों हो गए आपके एग्जाम्पल्स किसके, आपके एस्कोमाइसिटीज के। अगर आप देखें बेसिडियोमाइसिटीज तो इसके एग्जाम्पल्स आपको हिंदी में लिखने पड़ेंगे। आज मैं उससे परेशान रहा, ठीक है, आज मैं उससे परेशान रहा, लिखने की जगह नहीं है तो आज हम परेशान हो गए, लेकिन थोड़ा सा लिख लेते हैं। बेसिडियोमाइसिटीज के एग्जाम्पल्स क्या हो गए, आज मैं उस से परेशान रहा। ये तीन सबसे इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं जो आपको याद करने होते हैं, और ब्रैकेट में इनके सबसे कॉमन जो है नाम वो हम लिख रहे हैं। आज का मतलब ए जी से स्टार्ट हो रहा है यानी अगेरिकस। अगेरिकस को प्यार से क्या बोला जाता है भैया? एम से स्टार्ट होने वाला यानी मशरूम बोला जाता है। तो आपका मशरूम बेसिडियोमाइसिटीज का मेंबर है, यस है। उस दैट इज उस्टिलागो। उस्टिलागो को प्यार से क्या बोला जाता है? स्मट बोला जाता है, तो स्मट भी आपका यहीं पर आता है। परेशान दैट इज पक्सीनिया। पक्सीनिया किसमें डिजीज कॉज करता है? आपका वीट में डिजीज कॉज करता है, तो ये क्या है आपका रस्ट है एक। ये वीट की जो बेसिकली रस्ट है उसको कॉज करता है, तो वीट की फसल को ये खत्म कर देता है। ये आपके बेसिडियोमाइसिटीज के क्या है एग्जाम्पल्स हैं, ठीक है। तो अगैरिकस जो कि मशरूम है, उस्टिलागो आपका स्मट है, पक्सीनिया आपका रस्ट है। इसके अलावा पॉइजनस मशरूम जो है यह है अमेनिक्टा मस्केरिया, ठीक है, ये आपका पॉइजनस मशरूम है, इसको खाना नहीं चाहिए। कैप मशरूम जो है इसको इंक बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। ब्रैकेट फंगस जो है ये आपको सड़ी हुई लकड़ी पर जमा होता हुआ दिखाई दे जाएगा, उगता हुआ दिखाई दे जाएगा। यूजुअली क्या होता है, जैसे ये एक पेड़ है तो इसके ऊपर आपकी कुछ फंगस ऐसे निकल रही होंगी। जैसे अगर ये एक पेड़ का तना है तो इसके ऊपर से ऐसे प्लेट लाइक, डिस्क लाइक उग रही होंगी। अगर मैं आपको एक किताब के माध्यम से बताऊं तो if this is a particular tree, तो इसके ऊपर ऐसे फ्लैट लगी हुई होंगी आपकी, क्या फ्लैट लगी हुई होंगी आपकी फंगस। ये मैं बताने की कोशिश कर रहा हूं, इस तरीके से डिस्क जैसी आगे आ रखी होंगी, उन्हें ब्रैकेट फंगस कहा जाता है। यहां पर लास्ट जो है हमारा ड्यूटेरोमाइसिटीज, इसके एग्जांपल्स हो जाएंगे कडेट, है ना, कडेट। तो कडेट में डीई का मतलब है ड्यूटेरोमाइसिटीज, यहां पर है Colletotrichum, Alternaria and your Trichoderma. तो तीनों के तीनों यहां पर देख लो, अल्टरनेरिया, कोलेटोट्राइकम एंड ट्राइकोडर्मा, जो कि यहां पर बताए भी गए हैं। दिस इज योर फंगस। इनका एक कंपैरेटिव अकाउंट आपको देखना होता है ओलंपियाड में। बहुत डीप क्वेश्चंस आपसे नहीं पूछे जाते, बहुत डीप एग्जाम्पल्स भी आपसे नहीं पूछे जाते। आपको मेन जो सवाल यहां पर पूछा जाएगा वो है बेसिक कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स के ऊपर कि फंगस में सेल वॉल किस चीज की है, how it is different from a cellulosic cell wall, right. यानी ज्यादातर आपके केमिकल्स के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं, आपके स्पेसिफिक प्रॉपर्टीज, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंसेस के ऊपर क्वेश्चंस आते हैं। ये जो क्लासिफिकेशन लेवल के क्वेश्चन है ये नहीं आते, बट सिंस हम लोग स्कोप नहीं छोड़ना चाहते जरा सा भी, हम चाहते हैं कि अगर एक क्वेश्चन अगर पूछा जाए आपका तो आप उसको करेक्ट करो, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट, है ना। तो इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस देख लेते हैं फंगस की। भाई यूनिसेलुलर फंगस जो है ईस्ट, ये आपका ब्रेड और बियर दोनों बना सकता है, यानी आपका बेकर्स ईस्ट भी है, आपका ब्रीवर्स ईस्ट भी है।
पेनिसिलियम जो है इसने फर्स्ट आपका एंटीबायोटिक तैयार करी थी। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब ने आपका पेनिसिलिन की खोज करी थी, है ना। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग साहब ने पेनिसिलिन की खोज करी थी, यानी पहली जो एंटीबायोटिक आई थी वो आपको फंगस से देखने को मिली थी, है ना। और कॉमन मशरूम जो हम खाते हैं ये भी क्या है आपका फंगस ही है, तो ये खाने के भी काम आते हैं। तो आज के बाद मशरूम को सब्जी मत बोलना कि हाँ भाई मशरूम की सब्जी बना दो मम्मी, इट्स नॉट अ सब्जी, it's not a vegetable, it's not a plant, it is basically a fungus. तो आज के बाद मम्मी को बोलना, मम्मी मशरूम नाम की फफूंद जो लेकर के आई हो आप, उसकी सब्जी बना दो, तो उस दिन तुम्हें सब्जी के साथ साथ बेलन भी प्राप्त होगा, ठीक है। देर आर सम ऑर्गेनिजम्स जो कि पांचों किंगडम में इंक्लूड नहीं किए गए हैं। अब तीन किंगडम तो हमने पढ़ ली, Monera, Protista और Fungi. प्लांटे एनिमेलिया को हम आने वाले चैप्टर्स के अंदर अलग से पढ़ेंगे, लेकिन कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म हैं जिनको पांच किंगडम में रखा ही नहीं गया विटेकर द्वारा। क्यों? Let's try to understand. सबसे पहले बात करते हैं लाइकन की। लाइकन क्या है? एक सिम्बायोटिक एसोसिएशन है ऑफ Fungi प्लस एल्गी। तो Fungi को किंगडम फंगस में रख दिया, एल्गी को आप प्लांट किंगडम में पढ़ोगे, तो इन दोनों की एसोसिएशन को क्या अलग से किसी किंगडम में रखने की जरूरत है? समझ लो यार, तुम मुझसे मिलने आए, है ना, और हम लोगों ने गले लगा लिया एक दूसरे को, झप्पी पाली, तो हम क्या बोलेंगे कि हम एक अलग ऑर्गेनिज्म हो गए कि हाँ भाई अब हम दोनों जुड़ चुके हैं, हमारी अब दो की जगह चार टांगे हो चुकी हैं, एक की जगह दो मुंडियां हो चुकी हैं और दो की जगह चार हाथ हो चुके हैं। भाई हम तो एक एसोसिएशन में जुड़े हैं, एक दूसरे को हम लोग हग कर रहे हैं क्योंकि हम कई दिनों बाद मिल रहे हैं और उसके बाद हम अलग हो जाएंगे, राइट। और अगर हम साथ भी प्रेजेंट हैं तो भी तुम्हारी classification हो चुकी है ना एनिमल्स में, मैमल बोल रहे हैं ना हम आपको, सिमिलरली मेरी भी classification हो चुकी है, तो अलग से जब हम गले मिल रहे हैं उस परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन में घुसना इज नॉट राइट, है ना। ऐसे तो दुनिया का कोई भी ऑर्गेनिज्म कहीं भी जाएगा, किसी से भी मिलेगा, किसी से भी इंटरेक्ट करेगा, तो उन्हें भी क्लासीफाई करना पड़ेगा, विच इज नॉट करेक्ट। तो फंगस और एल्गी ऑलरेडी क्लासीफाई हो चुके हैं, तो लाइकन का अलग से classification करना कोई तुक यहां पर नहीं बैठता। इन दोनों की एसोसिएशन सिम्बायोटिक कैसे है? फंगस जो है आपको पता है इसका माइसीलियम जो है इसका सरफेस एरिया बहुत ज्यादा रहता है, तो ये क्या प्रदान करता है आपका शेल्टर प्रदान करता है एल्गी को, प्लस आपका सरफेस एरिया सिंस इसका बहुत ज्यादा है तो ये आपका वाटर एंड मिनरल एब्जॉर्ब करके देता है आपके एल्गी को, वाटर एंड मिनरल एब्जॉर्ब करके देता है आपका एल्गी को। प्लस आपका एल्गी क्या करता है भाई, फंगस में एक ही कमी है कि वो खाना नहीं बना सकता, तो ये क्या करके देगा आपका फोटोसिंथेसिस करके देगा।
ये आपका फोटोसिंथेसाइज करेगा और खाना बनाएगा आपका फंगस के लिए, खुद के लिए तो बनाएगा ही, फंगस को भी दे देगा। अब फंगस की स्टडी को हम लोग माइकोलॉजी कहते हैं। तो myco is a word related to fungus, तो क्या हम इसको कह सकते हैं कि भाई ये आपका माइकोबायोंट कंपोनेंट है एक लाइकन का? यस। और एल्गी में क्या हम कह सकते हैं, फाइकोमाइसिटीज इसके अंदर आ रहा था, क्या ये आपका फाइकोबायोंट कंपोनेंट है? बिल्कुल। तो माइकोबायोंट और फाइकोबायोंट इनको बोला जाता है। और ये जो लाइकन है it acts as a good pollution indicator also, ये आपका SO2 में सल्फर डाइऑक्साइड की प्रेजेंस में ग्रो नहीं कर सकता है ना, तो it is a good pollution indicator, है ना, it can not grow in polluted areas. तो इसीलिए आप जब जंगलों में कभी ट्रैकिंग वगैरह पे जाते हो, वहां पर आपको पेड़ों के ऊपर देखने को मिलते हैं खूब सारे लाइकन, आपको नॉर्मली देखने को नहीं मिलते, यहां पर शहरों के अंदर आपको नहीं देखने को मिलेंगे क्योंकि ये पॉल्यूटेड इलाकों में ग्रो नहीं करते। तो they are very good pollution indicators. अगर कहीं पर आपको लाइकन दिख रहा है, इसका मतलब वहां पर पॉल्यूशन आपका क्या है, कम है। अब वायरस, वायरॉइड और प्रायोन को क्यों नहीं क्लासिफाई किया गया? क्योंकि भाई इन सब के पास खुद का सेल है ही नहीं, तो ये living organism नहीं माने जा सकते। एक सेल जो है उसे हम क्या कहते हैं, fundamental structural and functional unit of life, यानी उससे कम अगर कुछ है तो उसे तो लाइफ में, लिविंग में कंसीडर किया ही नहीं जाएगा। तो ये जो तीनों हैं इनके पास तो खुद का प्रोटोप्लाज्म और सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन ही एब्सेंट है, नो सेल्यूलर ऑर्गेनाइजेशन और प्रोटोप्लाज्म ऑफ देमसेल्व्स, है ना। तो यहां पर इनको लिविंग ही नहीं कंसिडर किया जाता, और जब लिविंग ही नहीं कंसिडर किया जाता तो भाई इनको अलग से क्लासिफाई करने का कोई मोटो नहीं है, ठीक है। तो इनको हम क्या बोलते हैं, दे आर नॉट लिविंग, इसीलिए इनको क्लासिफाई हम लोग नहीं करते, लेकिन इनके बारे में पढ़ते जरूर हैं, ठीक है। तो अगर आप जानना चाहते हो कि प्रायोन क्या होते हैं, तो प्रायोन क्या है आपके प्रोटीनेशियस इन्फेक्शियस पार्टिकल हैं, यानी ऐसे पार्टिकल्स, ऐसे ऑर्गेनिजम्स, ऑर्गेनिजम्स तो नहीं बोलेंगे क्योंकि लिविंग नहीं है, ऐसे पार्टिकल्स ही जो कि आपके मिसफोल्डेड है, क्योंकि प्रोटीन जो है ना वो एक पर्टिकुलर तरीके से फोल्ड होना चाहिए, तब वो आपका अच्छे तरीके से काम कर पाएगा आपकी बॉडी के अंदर। जैसे समझ लीजिए ये आपका प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन है।
ठीक है, ये आपका क्या होता है, ये आपका फोल्ड होता है एक पर्टिकुलर कंफर्मेशन में। समझ लीजिए एक प्रोटीन है, उसका स्ट्रक्चर ऐसा होना चाहिए और ऐसा ही होना चाहिए, ये उसका करेक्ट फंक्शनल रूप है, लेकिन आपका जो प्रोटीन है उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा हो गया। तो फोल्ड तो ये भी हुआ, लेकिन ये करेक्टली फोल्ड नहीं हुआ, तो इसको क्या बोलते हैं हम लोग, मिसफोल्डेड प्रोटीन। तो इसको हम लोग क्या कह रहे हैं, प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। इसको हम लोग कह रहे हैं प्राइमरी स्ट्रक्चर ऑफ प्रोटीन। इसको हम लोग कह रहे हैं आपका करेक्टली फोल्डेड प्रोटीन। और करेक्टली फोल्डेड प्रोटीन है तो आ, क्या आपका फंक्शनली एक्टिव होगा? बिल्कुल होगा। तो इसको हम लोग कह रहे हैं करेक्टली फोल्डेड प्रोटीन, और इसको हम लोग कह रहे हैं मिसफोल्डेड प्रोटीन। अब ये जो मिसफोल्डेड प्रोटीन है जो गड़बड़ी क्रिएट कर चुका है, इसको हम लोग क्या करते हैं, यूजुअली हमारी बॉडी में डिग्रेड कर देते हैं। हमारी बॉडी में कुछ डस्टबिन लाइक structures हैं, ठीक है, जिनके बारे में आपको बहुत डिटेल में नहीं बताऊंगा, लेकिन वो जो structures है ना, उनमें आप किसी प्रोटीन को अगर भेज देते हो जो मिसफोल्डेड प्रोटीन है, तो उसके वो टुकड़े टुकड़े कर देता है और दोबारा से उनको अमीनो एसिड में कन्वर्ट कर देता है, और उन अमीनो एसिड से आप दोबारा से एक नया प्रोटीन सिंथेसाइज कर सकते हो, करेक्ट प्रोटीन आप सिंथेसाइज कर सकते हो। लेकिन कई बार हमारी बॉडी में आपकी क्या आ जाती है, गड़बड़ आ जाती है, और ये आपका क्या हो जाता है, अक्यूमुलेट होना स्टार्ट हो जाता है, अक्यूमुलेट्स इन ब्रेन। तो यूजुअली जो आपकी बीमारी होती है आपके प्रायन से, वो ब्रेन से रिलेटेड बीमारी होती है, ठीक है। तो ये आपका क्या क्या कॉज कर सकता है, आपका मैड काउ डिजीज कॉज कर सकता है, यानी गाय जो है उसको बीमार कर सकता है, उसको पागल कर सकता है, मैड काउ डिजीज, जिसको क्या बोला जाता है, बोवाइन स्पंजीफॉर्म एनसेफेलोपैथी भी बोला जाता है। बोवाइन के अंदर स्पंजीफॉर्म एनसेफेलोपैथी ये कॉज कर सकता है, ठीक है। प्लस ह्यूमंस में क्या कर सकता, कर सकता है कॉज, क्रूजीफर जैकब डिजीज, इसे सीजे डिजीज कहा जाता है या सीजीएस कहा जाता है, क्रूजीफर जैकब सिंड्रोम, है ना, क्रूजीफर जैकब डिजीज। तो हमारे अंदर भी जो है ये पागलपन कॉज कर सकता है, ठीक है। तो ये जो है आपका मिसफोल्डेड प्रोटीन, इसको आप क्या कहते हो, प्रोटीनेशियस इन्फेक्शियस पार्टिकल, है ना। और ये वायरस जैसा ही होता है साइज में, तो आप लिख सकते हो similar to virus in size, similar to virus in size, virus से सिमिलर होता है आपका साइज के अंदर। दिस इज योर प्रायन। ये आपका क्या है, ये आपका प्रायन है जिसके बारे में आप बात कर रहे हो। तो सिंस इसके पास खुद का सेल नहीं है, कोई मशीनरी नहीं है, तो इसको living organisms में नहीं रखा गया। लेकिन काफी बार मिसफोल्डेड जो प्रोटीन है हमारे ब्रेन में जमा हो जाते हैं और हमें पागल कर सकते हैं। बोवाइन स्पंजिफॉर्म एन्सेफेलोपैथी और आपका क्रूजिफर जैकब सिंड्रोम जैसी बीमारी ये कॉज कर सकते हैं। अगर आप देखोगे नेक्स्ट आपका ऑर्गेनिज्म तो वो है वायरॉइड, है ना। वायरस हम लोग थोड़ा एंड में पढ़ेंगे क्योंकि वो काफी डिटेल में हमें पढ़ना होता है, ठीक है। तो आपका यहां पर ये जो वायरॉइड है ये किसने डिस्कवर किया? It is discovered by T O Diener साहब, है ना। और इन्होंने क्या बताया कि इट इज नेकेड वायरस, है ना, it is naked virus. Virus में क्या होता है, अंदर आपका जेनेटिक मटेरियल होता है, बाहर प्रोटीन का कोट होता है। इसमें सिर्फ जेनेटिक मटेरियल है, वो भी RNA. Its genetic material is RNA, कोई डीएनए नहीं होता इसके अंदर। विद लो मॉलिक्यूलर वेट, यानी इसका भी बहुत छोटा ही साइज होता है, इसका मॉलिक्यूलर वेट बहुत ज्यादा नहीं होता क्योंकि बहुत लंबा आरएनए यहां पर नहीं पाया जाता। So its genetic material is RNA with low molecular weight and it lacks protein coat. ये जो आपका आरएनए है ये भी नंगा पुंगा प्रेजेंट रहता है, इसके ऊपर कोई प्रोटीन कोट देखने को नहीं मिलता, ठीक है। तो बीमारी कौन सी कॉज करता है भाई? It causes, it causes PSTD, that is PSTD का मतलब क्या है? पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज। यहां पर क्या होता है, पोटैटो का जो ट्यूबर है ये स्पिंडल शेप हो जाता है। जैसे अगर आप देखेंगे एक नॉर्मल आलू की शक्ल, तो एक नॉर्मल आलू आपका ऐसा दिखाई देता है, गोल मटोल, बढ़िया यील्ड का आलू। लेकिन जब उसको बीमारी हो जाती है पीएसटीडी, जब उसके ऊपर आपका वायरॉइड अटैक कर जाता है तो आलू क्या हो जाता है, स्पिंडल शेप हो जाता है, यानी पतला और लंबा हो जाता है। तो ये जो आलू है इसका 20% कंटेंट भी यहां पर आपका नहीं आ पाया, तो आलू जो है उसकी ओवरऑल पैदावार क्या हो गई, गिर गई। तो उसकी ओवरऑल यील्ड जो है आपकी क्या हो गई, लो हो गई। भाई धरती उतनी ही है, आलू के पेड़ उतने ही हैं, तो आलू तो उतने ही उगेंगे, लेकिन आलूओं का वजन 5 गुना कम हो गया है। तो पहले आपने सोचा था कि यार 1000 केजी आलू उगेंगे मेरे खेतों में, उनको अगर 10-10 रुपए के भाव भी बेचूंगा तो 10,000 रुपए आ जाएंगे, जस्ट फॉर रेफरेंस बता रहा हूं। लेकिन अब वो आपके 1000 केजी हुए ही नहीं, अब आपके 200 केजी ही रह गए। तो आप उन्हें 10 के भाव बेचोगे तो आपको 2000 ही रुपए मिलेंगे ना, तो किसानों को ज्यादा लॉस हो जाएगा इस पीएसटीडी की वजह से। तो दैट्स वाई जो वायरॉइड है ये भी आपका काफी खतरनाक माना जाता है। ये आपका सिंपल आरएनए कंटेन करता है, ऊपर कोई प्रोटीन का कोट नहीं है, और आपका ये पीएसटीडी नाम की बीमारी कॉज करता है। टीओ डीनर साहब ने इसकी डिस्कवरी करी थी। Now the most important one is virus. Virus जो है ये क्या होता है? तो वायरस जो है इसकी हमारे शरीर के बाहर कोई औकात नहीं है, क्योंकि आपको पता है इसमें प्रोटोप्लाज्म और सेलुलर ऑर्गेनाइजेशन तो है नहीं, तो अकेला ये कुछ भी नहीं करता। हमारी बॉडी के बाहर ये इनर्ट पार्टिकल की तरह पड़ा रहता है। अगर ये मेरे पेन पे है और समझ लो बहुत खतरनाक वायरस भी है, अगर कोरोना वायरस भी है और मेरे पेन पे पड़ा हुआ है, मेरा कुछ भी नहीं उखाड़ पाएगा। लेकिन अगर मैं इसे इनहेल कर लेता हूं और अब ये मेरे शरीर के अंदर एंट्री कर लेता है तो मेरे सेल की मशीनरी को ये ओवरटेक कर लेगा, यानी हाईजैक कर लेगा और अपने प्रोटीन्स बनाना स्टार्ट कर देगा। तो एक वायरस के अंदर दो सिंपल चीजें पाई जाती हैं, एक इसका जेनेटिक मटेरियल जो डीएनए या आरएनए हो सकता है, दोनों नहीं हो सकते साथ साथ, और दूसरा आपका प्रोटीन कोट जो उसको कवर करता है। जब कोई वायरस किसी सेल पे अटैक करता है तो वो अपने जेनेटिक मटेरियल को अंदर भेजता है, यानी डीएनए या आरएनए को अंदर भेजता है, और प्रोटीन कोट आपका बाहर ही रह जाता है। क्योंकि एक बार अगर डीएनए या आरएनए अंदर चला गया तो प्रोटीन कोट तो ऑटोमेटिकली वो बना लेगा, बाय ट्रांसक्रिप्शन एंड ट्रांसलेशन वो प्रोटीन्स तैयार कर लेगा और अंदर अपनी असेंबली भी बना सकता है। तो वायरस का पार्टिकल्स का नंबर जो है वो बढ़ता रहता है निरंतर, और वो फिर और सेल्स के अंदर भी घुस के धूम मचाने लग जाते हैं। तो हमारी बॉडी के बाहर इट इज इनर्ट, लेकिन once it's entering our cell it can hijack our cellular machinery और ये अपने प्रोटीन बनवाने लग जाता है। तो नॉन सेल्यूलर होते हैं, इनके पास खुद का सेल नहीं है, तो इन्हें ऑर्गेनिज्म भी नहीं बोलेंगे, इनफैक्ट इन्हें क्या बोल देंगे, पार्टिकल्स बोल देंगे, है ना। कई लोगों का कहना है that they are connecting link between living and non living things. Living जैसी भी कुछ चीजें हैं, क्योंकि हमारे सेल में आने के बाद तो एक्टिवेट हो ही जाता है, लेकिन बाहर अगर पड़ा है तो नॉन लिविंग है, तो इन्हें कनेक्टिंग लिंक बोला जाता है, है ना। इन्हें क्या बोला जाता है, connecting link between living and non living things, ठीक है, ऑल राइट। आगे क्या लिखा हुआ है? आगे लिखा हुआ है दे आर ऑब्लिगेट पैरासाइट, क्योंकि हमारी बॉडी में आए बिना रह ही नहीं सकते, तो कंपलसरी पैरासाइट है, क्योंकि खुद से तो ये कुछ भी नहीं कर सकते, हमारी बॉडी में आकर ही या किसी होस्ट की बॉडी में आकर ही इन्हें रहना पड़ेगा, ठीक है। स्मॉलर देन बैक्टीरिया, क्योंकि बैक्टीरिया का साइज अच्छा खासा होता है, वायरस का साइज तो आपका बहुत कम था। टिपिकल बैक्टीरिया के साइज की अगर आप बात करें तो आपका कितना था, आपका बोल सकते हो आप कि 1 से 10 माइक्रॉन इनका नॉर्मल साइज होता है। जबकि अगर आप वायरस की बात करो तो वायरस का साइज कितना था, इनफैक्ट आपका माइकोप्लाज्मा से भी छोटा था, 0.02 टू 0.2 माइक्रोमीटर इनका साइज था, ठीक है। तो आपके ऑब्वियसली काफी छोटे हो गए, है ना, इनफैक्ट 100 गुना छोटे भी हो सकते हैं कुछ वायरसेस। ये यूजुअली न्यूक्लियोप्रोटीन पार्टिकल्स होते हैं। न्यूक्लियो मतलब न्यूक्लिक एसिड, यानी डीएनए या आरएनए हो सकता है इनके अंदर, और प्रोटीन का कोट भी हो सकता है, तो प्रोटीन का कोट होगा और डीएनए या आरएनए होगा। नेवर बोथ, यानी दोनों साथ नहीं हो सकते, या तो एक वायरस में सिर्फ डीएनए ही होगा या आपका आरएनए ही होगा। अगर आप देखें तो नाम जो है आपका पॉइजनस फ्लूइड या वेनम, जो कि कहा गया वायरस को, वो इवानोस्की साहब ने दिया। अगर आप देखें प्लांट के अंदर कैसे कैसे बीमारी कॉज कर सकता है आपका वायरस, तो प्लांट के अंदर ये क्या कॉज कर सकता है आपका मोज़ेक फॉर्मेशन। मोज़ेक मतलब आपका जैसे आप हलवा बनाते हो तो उसमें किशमिश छिड़क देते हो, तो रैंडमली छिड़क देते हो तो उसे मोज़ेक बोला जाता है। तो आपकी पत्तियां जो हैं वो अलग-अलग जगह से ऐसा लगता है अलग-अलग कलर के उसके ऊपर छिटके मार दिए हो कि हरी जो लीफ है वो किस जगह से ब्राउन हो गई, किसी जगह से येलो हो गई, किसी जगह से आपकी थोड़ी अलग डस्टी सी कलर की हो गई, ऐसे आपकी बीमार पत्तियां दिखने लग जाएंगी। Leaf rolling and curling leaf जो है आपकी छोटी हो जाएंगी और घुमावदार हो जाएंगी, है ना। येलोइंग हो जाएगी आपकी वेन्स की, जो कि हरी भरी होनी चाहिए, और आपका प्लांट जो है छोटा हो जाएगा, उनकी ग्रोथ जो है स्टंट हो जाएगी। सिमिलरली आपके ह्यूमन के अंदर कौन-कौन से डिजीज कॉज करता है वायरस, तो इसकी हमने एक ट्रिक बना रखी थी जिसको हम लोग कह रहे थे हेम्स एमआरपी, राइट। मेरे टाइम पे हमने एक ट्रिक बनाई थी जो कि थी हेम्स एमआरपी। अब हेम्स में एच क्या, क्या मतलब होता है, हर्पेस। ए का मतलब क्या होता है सबसे खतरनाक, दैट इज एड्स। आई का मतलब क्या होता है, इन्फ्लुएंजा। एम का मतलब क्या होता है, मम्प्स। और एस का मतलब क्या होता है, small pox. Herpes, AIDS, influenza, mumps, small pox, measles, rubella पोलियो, ये आपका हो जाता है सारी की सारी ह्यूमन वायरल डिजीजेस। इनका क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है हमारी बॉडी के बाहर और बॉडी में अंदर आने के बाद ये हमारे ऊपर अटैक कर सकते हैं। ठीक है, अगर आप देखें अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में एक्ट करने वाले वायरसेस का जेनेटिक मटेरियल कैसा होता है, तो एक बैक्टीरियोफेज को अगर आप देखोगे, एक ऐसा वायरस जो बैक्टीरिया पर अटैक करता है उसे बैक्टीरियोफेज कहा जाता है। तो बैक्टीरियोफेज में यूजुअली आपका जो जेनेटिक मटेरियल है ये कैसा होगा, आपका डबल स्ट्रैंडेड डीएनए होगा। ठीक है, अगर आप एक प्लांट की बात करते हो तो प्लांट में अटैक करने वाले वायरस का यूजुअली जो जेनेटिक मटेरियल है ये कैसा होगा, सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए होगा। और अगर आप ह्यूमंस की बात करते हो या एनिमल्स की बात करते हो तो इनमें अटैक करने वाले आपके जो वायरस हैं इनमें आपका सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए को छोड़ के सब होगा, यानी single stranded RNA, double stranded RNA और डबल स्ट्रैंडेड आपका डीएनए। ये सारी चीजें आपको यूजुअली देखने को मिलती हैं। ठीक है, अगर हम बात करें वायरॉइड की तो टीओ डाइनर साहब ने इसको डिस्कवर किया था 1971 में। ये वायरस से छोटा था, क्योंकि वायरस में क्या था, वायरस में तो आपका प्रोटीन प्लस न्यूक्लिक एसिड था, प्रोटीन प्लस न्यूक्लिक एसिड था जिसमें डीएनए और आरएनए दोनों हो सकते थे, है ना, या तो डीएनए या आरएनए हो सकता था, पर न्यूक्लिक एसिड में दोनों आ गए ना। और स्मॉलर क्योंकि यहां पे तो सिर्फ आरएनए है, वो भी छोटा सा लो मॉलिक्यूलर वेट का, तो प्रोटीन भी नहीं है, तो ऑब्वियसली आपका छोटा ही होगा ना वायरस से, है ना। इसमें कोई प्रोटीन कोट आपका नहीं था, कोई कैप्सिड इसके अंदर नहीं था। इस प्रोटीन कोट को हम लोग क्या कहते हैं, प्यार से कैप्सिड बोलते हैं, जिसकी छोटी-छोटी जो यूनिट्स हैं इनको हम प्यार से क्या कहते हैं, कैप्सोमियर्स कहते हैं, कैप्सोमियर्स कहते हैं। ठीक है, पोटैटो स्पिंडल ट्यूबर डिजीज यानी पीएसटीडी आपका वायरॉइड कॉज करता है और आपका बहुत ही ज्यादा परेशान कर देता है पोटैटो की फसल को। प्रायोन एबनॉर्मली फोल्डेड प्रोटीन है जो कि साइज में सिमिलर है वायरस से, क्योंकि उसका भी बाहर का कोट प्रोटीन था, इसमें भी पूरा प्रोटीन है, तो लगभग सिमिलर साइज के होते हैं। बोवाइन स्पंजीफॉर्म एनसेफेलोपैथी या मैड काउ डिजीज कॉज करता है ये, या Creutzfeldt Jakob syndrome, Creutzfeldt Jakob disease cause करता है ह्यूमन के अंदर। ये बातें भी हम लोग कर चुके हैं। लाइकन जो है ये हम पढ़ चुके हैं, सिम्बायोटिक एसोसिएशन, एसोसिएशन है एल्गी और फंगस की। एल्गल कंपोनेंट को फाइकोबायोंट बोलते हैं और फंगल कंपोनेंट को आपका माइकोबायोंट हम लोग बोलते हैं। ठीक है, पॉल्यूशन इंडिकेटर्स होते हैं, पॉल्यूटेड एरिया में ग्रो नहीं करते क्योंकि they are very sensitive to SO2, they are very sensitive to SO2, sulphur dioxide जहां है वहां ये ग्रो नहीं कर सकते। ठीक है, वायरस जो है इनके लिए एक टर्म इस्तेमाल करी जाती है कंटेजियम वाइवम फ्लूइडम, यानी लिविंग इन्फेक्शियस फ्लूइड। और ये टर्म किन्होंने दी थी? बिजर्निक साहब ने दी थी। इन्होंने क्या बताया? इन्होंने बताया कि टोबैको मोज़ेक वायरस जो है वो टोबैको की फसल को हार्म पहुंचाता है, ठीक है। तो तंबाकू की फसल खराब करने वाला ये जो वायरस है, अगर मैं ले जाकर किसी हेल्दी प्लांट पर छिड़क दूं तो क्या वो भी बीमार हो जाएगा? तो एक बीमार प्लांट था, उससे उन्होंने एक्सट्रैक्ट लिया, उसकी चटनी बनाई जिसमें वायरस भी आ गया, क्योंकि वो डिफेक्टेड प्लांट है तो उसमें पहले से पता है हमें कि वायरस है, तो उसकी चटनी बना के फ्रेश प्लांट पे छिड़क दिया, तो हमने देखा कि फ्रेश प्लांट भी बीमार हो चुका है। यानी बिजर्निक साहब ने यह कहा कि ये जो वायरस है ना, it is living infectious fluid, ये एक ऐसा फ्लूइड है, ऐसी चटनी है जिसको मैं किसी के ऊपर अगर छिड़क दूं तो वो भी बीमार हो जाएगा। एंड पहली बार वायरस को क्रिस्टलाइज करने का श्रेय जाता है स्टैनली साहब को। सो, इन्होंने क्रिस्टलाइज किया वायरस को, जिससे हमें पता लग गया कि भाई लार्जली ये किसके बने हुए हैं, प्रोटीन्स के बने हुए हैं, क्योंकि उसी को आप बढ़िया तरीके से क्रिस्टलाइज कर सकते हो। तो लार्जली ये जो आपके यू नो, uh, पार्टिकल्स हैं बेसिकली ये प्रोटीन के हैं। So now this was about the biological classification overall. There are some questions which are taken from PYQs. You can solve these questions out. The classification reflecting evolutionary interrelationships of organism is called. कोई ऐसी classification जिसमें आप evolutionary relationships को consider करते हो उसे क्या कहा जाता है? Phylogenetic classification कहा जाता है, because evolutionary relationships are also called as phylogenetic relationships. Three kingdom system of classification किसने दिया? टू किंगडम सिस्टम लीनियस साहब ने, थ्री किंगडम सिस्टम हैकल साहब ने, फोर किंगडम सिस्टम कोपलैंड साहब ने, five kingdom system R H Whittaker साहब ने, सिक्स किंगडम या three domain system Carl Woese साहब ने। हमसे पूछा गया है थ्री किंगडम, तो हैकल साहब हमारा उत्तर हो जाएंगे, जिन्होंने हमें किंगडम Protista के बारे में बताया था। What is the major difference between bacteria and virus? 2012-13 का सवाल है। Viruses are precursors to bacteria, यानी वायरस से ही बैक्टीरिया बनता है, which is entirely wrong. Okay, virus lack proteins that are present in viruses. Okay, viruses lack proteins that are present in bacteria आना चाहिए, है ना, या वाइस वर्सा। ये स्टेटमेंट भी बहुत खतरनाक है नहीं। Virus uses host machinery to reproduce unlike bacteria. Bacteria खुद ब खुद रिप्रोड्यूस कर सकता है, लेकिन वायरस को होस्ट मशीनरी चाहिए। Virus have proteins whereas bacteria do not. सबके अंदर प्रोटीन्स होते हैं। मोस्ट लाइकली जो स्टेटमेंट करेक्ट है वो आपकी सी है, क्योंकि बी जो ऑप्शन है इसमें पहले वायरस आएगा या बाद में वायरस आएगा, दैट इज कंसर्न। लेकिन अल्टीमेटली वायरस और बैक्टीरिया के प्रोटीन्स तो डिफरेंट होते ही हैं, वो तो करेक्ट बात है एकदम। लेकिन सी में हम लोग बहुत श्योर हैं कि ये तो मेजर डिफरेंस है ही। वायरसेस होस्ट मशीनरी को यूज किए बिना रेप्लिकेट या रिप्रोड्यूस नहीं कर सकते, बैक्टीरिया खुद ब खुद इंडिपेंडेंटली अपनी लाइफ काट सकते हैं। तो ये तो 100% सही है, यानी आंसर आपका सी हो जाता है।
Which amongst the following shows the characters of both plants and animals, यानी आपका प्लांट और एनिमल के बीच का कनेक्टिंग लिंक कौन है? यूग्लिनॉइड। तो आंसर हो जाता है आपका यूग्लिना। तो आंसर क्या हो जाएगा आपका ये वाला 3 आपका बी में बता रखा है, 2017 का सवाल है। Which one of the following statement is not applicable to viruses? कौन सी बात वायरसेस के लिए गलत है? The protein capsid of virus does not enter host cell, सही बात है, सिर्फ आपका डीएनए या आरएनए एंटर करता है होस्ट सेल में, प्रोटीन एंटर नहीं करता। The genetic material is either DNA और आरएनए, नेवर बोथ, एकदम सही बात है, या तो डीएनए होगा जेनेटिक मटेरियल या आरएनए होगा, दोनों साथ-साथ नहीं हो सकते। The virion replicates autonomously outside the host, virion मतलब जो जेनेटिक मटेरियल है आपका, when it is in the form of RNA, जो इन्फेक्शियस मटेरियल है, तो क्या ये आपका आउटसाइड द होस्ट बढ़िया तरीके से रेप्लिकेट कर सकता है? नहीं, बिना होस्ट के तो इनकी कोई औकात नहीं है। Virus replicates in a bacterial और other host cell, bacteria, plant, animal, किसी को भी होस्ट सेल बना सकता है। तो एक जो स्टेटमेंट गलत है वही आपका आंसर हो जाएगा, statement C would be your answer. Alright, so this was a basic aspect of your biological classification, जहां पर हमने किंगडम Monera, किंगडम Protista और किंगडम Fungi को अच्छे तरीके से पढ़ा। Now I will give you some homework कि आप एक बार 11th क्लास की एनसीईआरटी के चैप्टर सेकंड biological classification को खुद से पढ़ें और नीचे कमेंट सेक्शन में एक बार मुझे रिप्लाई जरूर करें कि सर मैंने वो चैप्टर पढ़ लिया है। When it comes to systematics, तो आपका एनिमल किंगडम, प्लांट किंगडम और biological classification आपको एनसीईआरटी से पढ़ने की, यू नो, इससे बाहर पढ़ने की जरूरत नहीं है। एनसीईआरटी पढ़ के आप आराम से सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, because it is all about the practical approach. Information आपको उतनी ही चाहिए, एनालिटिकल आप कितना सोच सकते हो that is totally your thing, है ना। तो एक बार एनसीईआरटी पढ़िएगा और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि सर मैंने एनसीईआरटी पढ़ ली है और मुझे ये चैप्टर अच्छे तरीके से समझ में आ गया है। तो thank you so much guys for watching this session. आप मिलता हूं आपसे अगले सेशन में जहां पर हम लोग डिस्कशन कर रहे होंगे प्लांट किंगडम की इन डिटेल। तो thank you so much and I hope आपको ये सेशन पसंद आया होगा। If you really liked and enjoyed this session, Vipu sir OP in the comment section. मिलता हूं आपसे आगे, तब तक के लिए शुक्रिया। Take care, lots of love, bye bye, जय हिंद।